So hello guys, good morning. कैसे हो आप सब? आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल I will पर, जिसमें कि हम कर रहे थे विजन आईएएस की टेस्ट सीरीज़ और आज हम आ जाते हैं अपने एनवायरनमेंट के नेक्स्ट टेस्ट पर। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। शायद ये सेकंड टेस्ट है एनवायरनमेंट का। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। हमें कुछ स्टेटमेंट्स दे रखे हैं, उसके बारे में बताना है। सबसे पहले है it is the largest sea turtle. Sea turtle के बारे में बताना है कि कौन सा सी टर्टल है। सबसे पहले तो ये लिविंग सी टर्टल्स में सबसे लार्जेस्ट है, ठीक है। सेकंड, जेलीफिश इसका प्राइमरी फूड है और थर्ड, ये ट्रॉपिकल और टेम्परेट वाटर्स में पाया जाता है। आप केवल एक ही स्टेटमेंट से इसका अंदाज़ा लगा सकते हो कि मतलब ये लार्जेस्ट है। तो सी टर्टल्स में सबसे लार्जेस्ट कौन सा है? वो है लेदर बैक टर्टल, ठीक है। वो कौन सा है? लेदर बैक टर्टल। जितने भी लिविंग सी टर्टल्स है उसमें सबसे बड़ा है leather back sea turtle. Jellyfish का प्राइमरी फूड है। और अगर लेदर बैक टर्टल की बात करें तो आईयूसीएन स्टेटस इसका क्या है? वल्नरेबल कैटेगरी में आता है। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में शेड्यूल वन में आता है और साइट्स में भी अपेंडिक्स वन में आता है, ठीक है, ठीक है। उसके बाद आ गया हमारा, देखो ये ओलिव रिडले टर्टल जो है ना, ये ओलिव रिडले टर्टल याद रखना है, ये ओलिव रिडले टर्टल वर्ल्ड का स्मॉलेस्ट है, ठीक है। वो लार्जेस्ट है तो ये ओलिव रिडले टर्टल क्या स्मॉलेस्ट है। ये भी वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, ये वैसे कौन सी कैटेगरी में आता है? जैसे कि आ, मैंने बताया ना कि ये वल्नरेबल कैटेगरी में आता है लेदर बैक, ठीक है। तो ओलिव रिडले टर्टल भी वल्नरेबल कैटेगरी में आता है, ठीक है। जो वर्ल्ड का लार्जेस्ट सी टर्टल भी वल्नरेबल कैटेगरी में है, वर्ल्ड का स्मॉलेस्ट भी वल्नरेबल वल्नरेबल कैटेगरी में है और world wild life protection act में शेड्यूल वन में है और साइट्स में भी ये अपेंडिक्स वन में है, ठीक है। इसके अलावा एक और टर्टल है जो वल्नरेबल कैटेगरी में आता है, एक और टर्टल है जो वल्नरेबल कैटेगरी में आता है, वो कौन सा है? लोगर हेड टर्टल। ये वो है लोगर हेड टर्टल। ये भी किस में आता है? वल्नरेबल कैटेगरी में आता है, ठीक है। कभी आ जाए कि भाई वल्नरेबल कैटेगरी में कौन कौन से आते हैं, तो leather back turtle, olive ridley turtle और लोगर हेड टर्टल, ये सारे किस में आते हैं? वल्नरेबल कैटेगरी में आते हैं, ठीक है, वल्नरेबल कैटेगरी में आते हैं। और जो ये कैंप रिडले टर्टल है ये किस में आता है? याद रखना, ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड में आता है। ये किस में आता है? क्रिटिकली इंडेंजर्ड में आता है और ये गल्फ ऑफ मैक्सिको में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? गल्फ ऑफ मैक्सिको में वहाँ पे पाया जाता है ये कैंप रिडले टर्टल। बहुत फेमस है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पीसीज है ये कैंप रिडले टर्टल। क्या इसके अलावा और भी टर्टल्स हैं? येस, और भी टर्टल्स हैं। जैसे कि एक क्रिटिकली इंडेंजर्ड एक और है, उसका नाम है हॉक्सबिल टर्टल। क्या नाम है उसका? हॉक्सबिल टर्टल। हॉक्सबिल टर्टल क्या है? वो भी क्रिटिकली इंडेंजर्ड में आता है, ठीक है। हॉक्सबिल टर्टल भी किस में आता है? क्रिटिकली इंडेंजर्ड कैटेगरी में आता है, ठीक है। एक इंडेंजर्ड कैटेगरी वाला एक वो है, क्या नाम लेते हैं, टर्टल है, वो है ग्रीन टर्टल, ठीक है। याद रखना, एक ग्रीन टर्टल भी है, ग्रीन टर्टल भी है, ये किस में आता है, इंडेंजर्ड कैटेगरी में आता है। तो ये सारे ही टर्टल है, ठीक है, ध्यान रखना कि चार ये हो गए, दो ये हो गए, जो भी हैं ये सारी चीज़ ध्यान रखने कि ये किस किस में आते हैं। एक फ्लैट बैक टर्टल भी है, लेकिन वो डेटा डेफिशिएंट है, वो ऑस्ट्रेलिया में, मतलब northern Australia, south Papua New Guinea में पाया जाता है। फ्लैट बैक टर्टल, उसका नाम क्या है, उसका नाम है फ्लैट बैक टर्टल, ठीक है। फ्लैट बैक टर्टल कहाँ पाया जाता है ये, ये वैसे डेटा, डेटा डेफिशिएंट है और ये कहाँ पाया जाता है मेनली, ये मेनली, अ, ऑस्ट्रेलिया के नॉर्दर्न साइड में पाया जाता है, ठीक है। तो लार्जेस्ट कौन सा है, लेदर बैक टर्टल, स्मॉलेस्ट कौन सा है, ओलिव रिडले टर्टल। और वल्नरेबल कैटेगरी में कौन कौन से आते हैं, लेदर बैक, ओलिव रिडले और लोगर हेड टर्टल, ये तीनों वल्नरेबल में आते हैं। क्रिटिकल इंडेंजर्ड में दो आते हैं, एक तो कैम्प रिडले टर्टल और एक हॉक्सबिल टर्टल, ठीक है। ये दोनों किस में आते हैं, ये दोनों क्रिटिकली इंडेंजर्ड में आते हैं। ग्रीन टर्टल किस में आता है, इंडेंजर्ड कैटेगरी में आता है। याद रखना ये सारे बहुत इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ें आती है कि ये है वल्नरेबल, ये सारी चीज़ें जरूर आती हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट उसका आंसर हमारा हो गया ए। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड पे, ecological fiscal transfer. Ecological fiscal transfer क्या है, ठीक है, इकोलॉजिकल फिस्कल ट्रांसफर क्या है, तो याद रखना ये एक रिवेन्यू शेयरिंग स्कीम है या फिर जिसको बोल सकते हैं इंटर गवर्नमेंटल ट्रांसफर है, जो इकोलॉजिकल इंडिकेटर्स के ऊपर बेस होते हैं, ठीक है। इकोलॉजिकल फिस्कल ट्रांसफर, ठीक है, इकोलॉजिकल फिस्कल ट्रांसफर, इसमें क्या होता है, जो पब्लिक रिवेन्यू है ना वो गवर्नमेंट्स के बीच में, अ, शेयर किया जाता है, ट्रांसफ़र किया जाता है बेस्ड ऑन इकोलॉजिकल इंडिकेटर, ठीक है, ताकि जो भी स्टेट अपने, अ, फॉरेस्ट को बचा रही है, नेचुरल रिसोर्सेज को बचा रही है, उनको क्या किया जा सके, रिवॉर्ड किया जा सके। ये मेनली रिवेन्यू क्यों शेयर किया जा सकता है, क्योंकि जो स्टेट्स इकोलॉजिकल प्रोटेक्शन में ज़्यादा, अ, बढ़ चढ़ के भाग ले रही हैं या जो, अ, इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट कर रही हैं, फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट कर रही हैं, तो उनको क्या देने के लिए, रिवॉर्ड देने के लिए। ऐसा ही कहाँ किया गया है, आपको पता होगा फोर्टीन्थ फाइनेंस कमीशन ने, फोर्टीन्थ फाइनेंस कमीशन ने फॉरेस्ट के लिए एरिया ऑफ फॉरेस्ट को उसमें रखा था, मतलब रि-, अ, मतलब रिवेन्यू शेयरिंग मॉडल में कि seven percent five, seven percent seven point five percent जो, अ, रिवेन्यू है वो किसके बेस पे दिया जाएगा, area of forest within state, उसके बेस पे दिया जाएगा, ठीक है, ताकि जो कंजर्वेशन एफर्ट्स हैं फॉरेस्टेशन के लिए वो डिसेंट्रलाइज किए जा सके, उनको इंसेंटिवाइज किया जा सके, इसलिए ये किया गया है। तो इकोलॉजिकल फिस्कल ट्रांसफर समझ में आ गया, मतलब कुछ पैसे देना इकोलॉजी के ऊपर, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड आंसर हो गया डी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पे, नेचुरल फार्मिंग के बारे में बताना है। देख लेते हैं भाई नेचुरल फार्मिंग के बारे में। सबसे पहले है कि ये एक डाइवर्सिफाइड फार्मिंग है जिसमें क्रॉप्स, ट्रीज, लाइव स्टॉक सारी चीज़ें फंक्शनल डाइवर्सिटी के साथ काम करते हैं, उसमें इंटीग्रेट होती है, तो बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, इसको नेचुरल फार्मिंग बोलते हैं। सेकंड है कि natural farming is promoted as भारतीय प्राकृतिक कृषि। देखो नेचुरल फार्मिंग मतलब प्राकृतिक कृषि पद्धति प्रोग्राम, इसके अंडर इसको प्रमोट किया जा रहा है परंपरागत कृषि विकास योजना के अंडर, बिल्कुल, तो इसके अंडर इसको प्रमोट किया जा रहा है। बोल रहे हैं कि एमपी में लार्जेस्ट एरिया है नेचुरल फार्मिंग के अंदर, तो याद रखना सबसे ज़्यादा एरिया जो नेचुरल फार्मिंग के अंदर है वो कहाँ पे है, गुजरात में है, ठीक है। सबसे ज़्यादा नेचुरल फार्मिंग कहाँ पे होती है, गुजरात में होती है। उसके बाद कहाँ पे होती है, आंध्र प्रदेश में होती है, ठीक है। उसके बाद कहाँ पे होती है, एमपी में होती है। तो एमपी तो थर्ड स्टेट है, पहला स्टेट कौन सा, गुजरात है, तो थर्ड स्टेटमेंट तो हमारी रॉन्ग होगी, फर्स्ट एंड सेकंड स्टेटमेंट हमारी करेक्ट है, तो हमारा आंसर क्या आ गया, ए। ठीक है, अप्रोक्स 31% जो एरिया है ना वो गुजरात में है, किसका, नेचुरल फार्मिंग का। ठीक है, आ, इसमें मेनली क्या है, chemical free livestock base मतलब फार्मिंग है। किसने मेनली एक जापानीज़ थे, एक जापानीज़ फार्मर एंड फिलोसोफर थे, उन्होंने इसको स्टार्ट किया था। किसने, नेचुरल फार्मिंग को? मसानोबू, मसानोबू फुकुओका, फुकुओका, ठीक है, इन्होंने इसको स्टार्ट किया था, याद रखना जापानीज थे ये। नेचुरल फार्मिंग के कंपोनेंट्स क्या क्या हैं, बहुत फेमस है कि नेचुरल फार्मिंग के कंपोनेंट्स क्या क्या हैं। नेचुरल फार्मिंग के चार कंपोनेंट्स हैं। चार कंपोनेंट्स कौन सा है, एक तो है बीजामृत, एक तो क्या है बीजामृत। इसमें क्या किया जाता है, सीड्स को काउडंग, यूरिन और लाइम के साथ क्या कर दिया जाता है, वो ट्रीटमेंट किया जाता है बीजामृत को, मतलब सीड्स को ट्रीट किया जाता है उसके साथ। फिर है हमारा वापसा, वापासा, वापासा मतलब अर्थवॉर्म को एक्टिवेट किया जा सकता है ताकि वो सोइल को वो करें। फिर है मल्चिंग, मल्चिंग मतलब जो भी, जो भी क्रॉप्स का वो होता है ना लास्ट का बचा हुआ पार्ट, उसको वहीं सोइल के ऊपर बिखेर दिया जाता है ताकि सोइल में जो वाटर कंजर्वेशन हो उसके सोइल का मॉइस्चर कंजर्व रहे। और उसके बाद है जीवामृत। जीवामृत का मतलब क्या है, इसमें सोइल की फर्टिलिटी को इंक्रीज किया जाएगा काउडंग, यूरिन, यहाँ पे जैगरी वगैरह डाल के उसमें, ठीक है, ध्यान रखना। तो ये चार कंपोनेंट्स हैं किसके, हमारे इसके नेचुरल फार्मिंग के, ठीक है। अब ये क्या नाम लेते हैं, ये कब आई थी, ये ब-, ये भारतीय प्राकृतिक, अ, क्या है ये, भारतीय प्राकृतिक कृषि पद्धति, ये कब आई थी, ठीक है, ये 2020-21 में आई थी। सब स्कीम है प्रधानमंत्री, सॉरी प्रधानमंत्री याद आ रहा है, परंपरागत कृषि विकास योजना की एक सब स्कीम है, ठीक है। और यही सारी चीज़ें हैं इसमें। और ये जो, अ, परंपरागत कृषि विकास योजना है ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है कि सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, याद रखना ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। कौन सी है, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, मेनली जो 100%, अ, जो सेंट्रल गवर्नमेंट जिसको फंड नहीं करती, जिसमें स्टेट गवर्नमेंट्स का भी कुछ पार्ट होता है, ठीक है। तो याद रखना क्वेश्चन नंबर थर्ड हमारा आंसर हो जाता है ए। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे, ठीक है। इकोलॉजिकल सक्सेशन के बारे में बताना है। इकोलॉजिकल सक्सेशन, देखो आपने पढ़ा होगा सक्सेशन मतलब, देखो इकोलॉजी मतलब मतलब मान लो कि अर्थ पे कुछ भी नहीं है, सक्सेशन का मतलब है कुछ कुछ स्टार्ट होना, कुछ लिविंग एक्टिविटी स्टार्ट होना, उसको बोलते हैं सक्सेशन। बिल्कुल उसको तो बोलते हैं, मैंने इकोलॉजी मतलब इकोलॉजी में जो सक्सेशन होता है, मतलब प्लांट एनिमल कुछ भी बनने शुरू होते हैं, तो बिल्कुल जो स्टार्टिंग के स्टेट स्टेट होते हैं उसको बोलते हैं सक्सेशन। तो बोल रहे हैं प्राइमरी, जो बिल्कुल पहले सक्सेशन होता है वो बोल रहे हैं को बैरन एरिया के ऊपर होता है जिसमें कोई टॉप मोस्ट सोइल भी नहीं होती, ऑर्गेनिक मैटर भी नहीं होता। तो क्या ये स्टेटमेंट सही है? तो बिल्कुल जो प्राइमरी सक्सेशन होगा वो तो ऐसे ही होगा ना जहाँ पे कुछ नहीं होगा, तो बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। प्राइमरी सक्सेशन ऐसी जगह पे होता है जहाँ पे बिल्कुल बैरन लैंड होती है, वहाँ पे कुछ नहीं होता, ठीक है, वहाँ पे कोई फर्टाइल सोइल नहीं होती, वहाँ पे टॉप मोस्ट सोइल नहीं होती, ऑर्गेनिक मैटर नहीं होता, तो उसी को बोलते हैं प्राइमरी सक्सेशन। सेकंड है the recolonisation of an area damaged by fire. Exact देखो अगर कोई भी एरिया को रिकोलोनाइज कर रहे हो, इसका मतलब पहले तो वो एरिया कोलोनाइज हो चुका है, वहाँ पे कोई रह चुका है, अब फायर लग गई तो क्या होगा, इसका मतलब वहाँ पे सोइल वगैरह तो बन गई, तो इसका मतलब वो प्राइमरी सक्सेशन नहीं है, ठीक है, याद रखना। तो रिकोलोनाइजेशन अगर किसी एरिया का होता है तो वो, आ, वो प्राइमरी सक्सेशन में नहीं आता, वो किसमें आता है, सेकेंडरी सक्सेशन में आता है। थर्ड है each transitional community that is formed and replace during succession is called seral community. बिल्कुल, हर एक कम्युनिटी, मान लो कि, अ, पहले, अ, मोसिस थी, मोसिस एल्गी थी, उसके बाद थोड़े बड़े छो-, छोटे छोटे ग्रासेस आई, उसके बाद थोड़े प्लांट्स आए, उसके बाद वहाँ पे क्या बन गए, फॉरेस्ट बन गए। तो ये ऐसे सक्सेशन हुआ। जब ऐसे सक्सेशन हुआ तो हर एक स्टेज जो बनती जा रही है ना, तो इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं सीरल कम्युनिटी। बिल्कुल, तो इसको क्या बोलते हैं, सीरल कम्युनिटी बोलते हैं। तो बिल्कुल सही है। सेकंड स्टेटमेंट इसकी रॉन्ग है और first and third statement correct है। तो आंसर क्या आ गया हमारा, डी। और जो फाइनल स्टेज होती है ना किसी भी सक्सेशन की, वो क्या होती है, क्लाइमेक्स। क्लाइमैक्स कम्युनिटी उसको बोलते हैं, ठीक है, उसको बोलते हैं क्लाइमैक्स कम्युनिटी। और चाहे, अम, ज़्यादातर जो इकोसिस्टम होते हैं ना, जैसे कि टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम हो गया या फिर एक्वेटिक इकोसिस्टम हो गया, उसमें जो क्लाइमैक्स, अ, जो, अ, कम्युनिटी होती है वो होती है फॉरेस्ट, ठीक है, फॉरेस्ट्स होते हैं। और वहाँ पे मेनली क्या होती है, अ, मैं एक वर्ड बोल रही हूँ, मिजार्क, एक वर्ड याद नहीं आ रहा मेरे को, ठीक है, यहाँ पे एक उसका नाम होता है, ठीक है, ट्वेल्थ के एनसीईआरटी में भी है वो, अगर किसी ने बायो ली होगी तो उसको याद होगा, ठीक है। तो मेरे को यहाँ पे वर्ड बताना क्या था, अभी मेरे माइंड से बिल्कुल बाहर निकल गया है कि क्या बोलते हैं उसको, मिजार्क कुछ था, भूल गई हूँ मैं, ठीक है। तो एक बार मेरे को यहाँ पे बताना, ठीक है। तो उसको वो वाला सक्सेशन बोलते हैं, मतलब वो वाली कंडीशन बोलते हैं। मेनली लगभग सक्सेशन जब होते हैं तो उसमें जो क्लाइमैक्स कम्युनिटी बनती है वो बनती है फॉरेस्ट, और लेकिन जो ग्रास इकोसिस्टम में जो मेनली क्लाइमैक्स कम्युनिटी बनती है वो होती है ग्रास ही, ठीक है, वो ग्रास ही बनती है। तो ये चीज़ ध्यान रखना, ये होती है सक्सेशन के बारे में। तो क्वेश्चन नंबर फोर आंसर हो गया डी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे। 1988 में ब्रिटिश इकोलॉजिस्ट थे नॉर्मन मायर्स, उन्होंने बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट का एक कंसेप्ट दिया था। तो हमें बताना बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट्स के बारे में। सबसे पहले है for a place to be declared a biological sorry biodiversity hotspot it should have at least 1500 endemic animal species. बोले किसी भी प्लेस को बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट होने के लिए वहाँ पे एटलीस्ट 1500 एंडेमिक एनिमल स्पीसीज होनी चाहिए। तो याद रखना बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट होने के लिए वहाँ पे 1500 एनिमल स्पीसीज नहीं, वहाँ 50% वेस्कुलर प्लांट्स की स्पीसीज होनी चाहिए। किसकी? वेस्कुलर प्लांट की स्पीसीज होनी चाहिए, ना कि इसकी। तो फर्स्ट स्टेटमेंट क्या होगी? रॉन्ग होगी। सेकंड है the Sundaland biodiversity hotspot and Indo Burma hotspots are only two biodiversity hotspots present in India. तो आपको पता होगा कि इंडिया में चार बायो, टोटल वर्ल्ड में 36 बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट्स हैं, उसमें से चार जो हैं वो ऐसे माना जाता है कि इंडिया में है। कौन कौन से हैं? एक तो आपने पता, आपने पढ़ा होगा हिमालयास, ठीक है, एक आपने पढ़ा होगा इंडो बर्मा भी देख लिया, इंडो बर्मा, ठीक है, एक सुंदालैंड पढ़ लिया, एक क्या है वेस्टर्न घाट्स, ठीक है, तो एक है वेस्टर्न घाट्स। तो वेस्टर्न घाट्स और हिमालय भी मेनली बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट्स में आते हैं, तो ऐसा नहीं है यहाँ पे केवल दो हैं, चार आते हैं। तो दोनों ही स्टेटमेंट हमारी क्या होगी, रॉन्ग होगी, तो हमें करेक्ट बतानी है। तो करेक्ट ना तो ए, ना तो फर्स्ट है ना सेकंड है, ठीक है, ना तो फर्स्ट है ना सेकंड है। और हम्म, हम्म, बस यही है, और क्या बता सकती हूँ मैं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव हमारा आंसर हो गया डी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। हमें बताना है कि एमिट मिशन, जो नासा का एमिट मिशन है उसके बारे में बताना है, ठीक है। एक मिनट, हम्म, नासा के एमिट मिशन के बारे में बताना है। सबसे पहले है कि ये किसके लिए था एमिट मिशन, तो याद रखना ये किसके लिए था, ये था कि की मिनरल्स की प्रेवलेंस को, अ, मतलब देखा जा सके, जो ड-, डेजर्ट्स हैं वहाँ पे, अर्थ पे जो डेजर्ट है वहाँ पे की मिनरल्स क्या पाए जा सके उसको देखने के लिए एमिट मिशन लगाया गया था, ठीक है। ये क्या है, एक new class of space borne imaging spectrometers हैं जो अर्थ को स्टडी करेंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स आंसर हो गया बी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। UNESCO man and biosphere reserve बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। टोटल, अ, इंडिया में एटीन बायोस्फीयर रिजर्व्स हैं, टोटल इंडिया में एटीन बायोस्फीयर रिजर्व्स हैं, उसमें से जो ट्वेल्व हैं, उसमें से जो ट्वेल्व हैं वो UNESCO man and biosphere programme के अंडर आते हैं, ठीक है। वो UNESCO man and biosphere programme के अंदर आते हैं। तो इसमें से बोल रहा है कौन से उसके अंडर प्रोटेक्टेड है, ठीक है, कौन से उसके अंडर प्रोटेक्टेड है, तो याद रखना तो उसके अंदर कौन से प्रोटेक्टेड हैं, एक तो, अ, एक तो है हमारा अगस्त्यमलाई और एक है हमारा पन्ना। पन्ना तो अभी, अ, पढ़ा हमने एमपी में, ठीक है। अगस्त्यमलाई कहाँ पे है, अम, कहाँ पे है अगस्त्यमलाई? अगस्त्यमलाई मेरे ख्याल से ये तमिलनाडु में है, ठीक है, या आंध्रा में है, जहाँ पे भी है, ठीक है। कच्छ कहाँ पे है? ये गुजरात में है। और शेषचलम कहाँ पे है? उड़ीसा में, ठीक है। तो, अ, देखो ये दो ही हैं, ठीक है, ये पहले दो हैं, ये मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम में है, तो one and two man and biosphere programme में है, ये जो और हैं ये नहीं है, ठीक है। अभी मैं आपको कुछ दिखाती हूँ उसको। ये देखो ये क्या है, जितने भी बायोस्फीयर रिजर्व्स हैं ना इंडिया में ये सारे हैं, ठीक है। इसमें अरे यार क्या हो रहा है, ठीक है, वन सेकेंड, ये देखो ये सारे क्या हैं, ये सारे बायोस्फीयर रिजर्व्स हैं जो हमारे इंडिया में हैं, ठीक है। ये सारे बायोस्फीयर रिजर्व्स हैं जो इंडिया में हैं, ठीक है। टोटल एटीन है। इनमें से कौन-कौन से जो हैं वो, अ, कहाँ पे हैं, मैं यूनेस्को के मैन एंड बायोस्फीयर रिजर्व्स में इंक्लूडेड हैं, ठीक है, मेन वो बताना है, ठीक है। तो कौन-कौन से हैं मैं उन पे निशान लगा देती हूँ। देखो पन्ना है UNESCO man and biosphere reserve में, ठीक है। ये, ये रेड वाला क्या है, मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम में जो इंक्लूडेड है ना यूनेस्को के, वो सारे हैं, ठीक है। तो जिन पे रेड निशान लगेगा वो सारे होंगे, ठीक है, ध्यान रखना। कंचनजंगा, ठीक है, कहाँ पे है, सिक्किम में है, ठीक है। उसके बाद अगस्त्यमलाई, देखो यहाँ पे नीचे जो है ना वो अगस्त्यमलाई है, ठीक है। अभी निशान लगा रही हूँ इसलिए दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है। उसके बाद है यहाँ पे ग्रेट निकोबार, ये भी क्या है उसमें इंक्लूडेड है, ठीक है। अचानक मार अमरकंटक, ये भी किस में इंक्लूडेड है, हमारा मैन एंड बायोस्फीयर में। सिमलीपाल, ठीक है, सिमलीपाल जो उड़ीसा में है, ये भी हमारा किस में है, मैन एंड बायोस्फीयर में। इसके अलावा पंचमढ़ी किस में है हमारा, मैन एंड बायोस्फीयर में, ठीक है। इसके अलावा नोकरेक, नोकरेक, ठीक है, नोकरेक, नोकरेक कहाँ मिलेगा आपको, ठीक है, नोकरेक कहाँ मिलेगा, मेरे को तो अभी दिखाई नहीं दे रहा। देखो नोकरेक के छोड़ के देखते हैं, नंदा देवी, ठीक है, नंदा देवी जो है वो हमारा क्या है, आ, वो भी मैन एंड बायोस्फीयर में है। सुंदरबंस वो भी किस में है, मैन एंड बायोस्फीयर में है, ठीक है। गल्फ ऑफ मन्नार, ठीक है, गल्फ ऑफ मन्नार यहाँ पे ही होगा कहीं पे, ठीक है, वो भी उसमें ही होगा गल्फ ऑफ मन्नार, ठीक है। इसमें कुछ दे नहीं रखे हैं, ठीक है। फिर है नीलगिरी, ठीक है, उसके बाद है नीलगिरी। ये सारे किस में इंक्लूडेड हैं, ये सारे इंक्लूडेड हैं हमारे मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम में। किस में है, मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम में इंक्लूडेड हैं ये सारे के सारे। तो कौन से इंक्लूडेड नहीं है, जो बच गए वो इंक्लूडेड नहीं है, उन्होंने को देख लो तो वो सारे आप पहचान लोगे, ठीक है। ये देखो भाई, ये मैंने दूसरा मैप आपको दिखाया है और इसमें सारे के सारे बायोस्फीयर रिजर्व दिए गए हैं, ठीक है, इसमें सारे के सारे बायोस्फीयर रिजर्व दिए गए हैं। और जो भी मैंने येलो कलर से मार्क किए ना, जो भी मैंने येलो कलर से मार्क किए हैं वो सारे के सारे मैन एंड बायोस्फीयर रिजर्व में इंक्लूडेड हैं। वो किस में है, वो यूनेस्को की साइट्स में इंक्लूडेड है, UNESCO man and biosphere programme में वो इंक्लूडेड है। बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना, जो मैंने येलो कलर से लगा रखे हैं। और उसके अलावा जो रह गए, देखो आप एक काम करो, और तो सारे हैं ही, छः वो याद कर लो जो नहीं इंक्लूडेड हैं। देखो जो भी नहीं इंक्लूडेड है ना वो आउटर सरफेस पे होंगे। देख देखो रन ऑफ कच्छ, एक मिनट रुको, एक मिनट रुको, देखो मैं आपको किसी दूसरे कलर से दिखाती हूँ, ठीक है। देखो रन ऑफ कच्छ ये नहीं इंक्लूडेड है, कोल्ड डेजर्ट नहीं इंक्लूडेड है, एक तो ये हो गया, दूसरा कोल्ड डेजर्ट इंक्लूडेड नहीं है जो बाहर बाहर है, ठीक है, बाहर बाहर चले जाओ, दिहांग दिबांग नहीं इंक्लूडेड है, ठीक है। उसके बाद डिब्रू सैखोवा नहीं इंक्लूडेड है, मानस नहीं इंक्लूडेड है, ठीक है। देखो ये याद रखना, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। थोड़ा सा वन सेकेंड, देखो थोड़ा सा मोटा लग गया तो दिखाई नहीं देगा आपको। डिब्रू सैखोवा नहीं इंक्लूडेड है, मानस नहीं इंक्लूडेड है, ठीक है। ये सारे याद रखने कि कौन से मैन एंड बायोस्फीयर रिजर्व में इंक्लूडेड नहीं है। और उसके अलावा एक नीचे शेषचलम नहीं इंक्लूडेड है, ठीक है। तो एक दो तीन चार पाँच छः, ये ठीक है, ये तो छः जो हैं ये इंक्लूडेड नहीं है, ये सारे आउटर सरफेस वाले जो हैं ये इंक्लूडेड नहीं है। इसके अलावा जितने बच गए वो सारे मैन एंड बायोस्फीयर रिजर्व में इंक्लूडेड हैं, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, इसीलिए मैंने मतलब ऐसे डायग्राम मिल नहीं रहा था तब भी मैंने आपको कराया है, ठीक है। तो अब आपका इसमें गलत नहीं होना चाहिए, ठीक है। हमेशा आपको याद रखना चाहिए कि जो आउटर सरफेस पे जितने हैं वो सारे ही मैन एंड बायोस्फीयर में इंक्लूडेड हैं, ठीक है। कौन से हैं अब के, अब अब के गलती नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब कभी भी ये क्वेश्चन आएगा कभी गलत मत करना, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो अभी आपको क्वेश्चन देख के पता चल गया होगा कि जो शेषचलम है ये कहाँ पे, आंध्र, उसमें आंध्र प्रदेश में, उड़ीसा में लिख रखा है, ठीक है, ये आंध्र प्रदेश में है, ठीक है। तो शेषचलम कहाँ पे है, आंध्र प्रदेश में है। कच्छ कहाँ पे, गुजरात में है। बायोस्फीयर रिजर्व ये दोनों ही किसमें इंक्लूडेड नहीं है, मैन एंड बायोस्फीयर में इंक्लूडेड नहीं है। पन्ना भी है, अगस्ता मलाई भी है, ठीक है। मैंने अब आपको बता दिए, अब याद रखना। तो क्वेश्चन नंबर थ्री और फोर इंक्लूडेड नहीं है और फर्स्ट और सेकंड इंक्लूडेड नहीं, तो आंसर हमारा क्या हो गया, बी।
ठीक है, आ जाते हैं किस पे, क्वेश्चन नंबर 8 पे। मिलेट्स के एडवांटेजेस बताने हैं, किसके मिलेट्स के, बहुत इंपॉर्टेंट है। ग्लूटेन फ्री होते हैं और जो भी डिजीज़ वाले पेशेंट हैं, मतलब सीलिएक डिजीज़ वाले पेशेंट हैं, वो इनको कंज्यूम कर सकते हैं, तो बिल्कुल सही है। ये हाईली एडेप्टिव है wide range of ecological condition में, बिल्कुल। और थर्ड है इनका लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स है, बिल्कुल। तो तीनों ही स्टेटमेंट इनकी करेक्ट है, इसी के ये फ़ायदे हैं, ठीक है। मेजर मिलेट ग्रोइंग स्टेट्स कौन कौन से, राजस्थान, महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र, एमपी, यहाँ पे मेनली मिलेट्स होते हैं। और इंडिया जो है वो टॉप एक्सपोर्टर्स में है वर्ल्ड में मिलेट के, ठीक है। इंडिया किसमें आता है, टॉप 5 एक्सपोर्टर्स में आता है, टॉप 5 एक्सपोर्टर्स में आता है इंडिया, जो मिलेट्स को एक्सपोर्ट करते हैं उसमें, ठीक है। और कौन सी एजेंसी है जो मेनली इसको प्रमोट करने की वो करती है, एपीडाट, आपको पता होगा, जो मेनली एक्सपोर्ट को प्रमोशन करती है, ठीक है। तो ये है मेनली, और इसका मेन टारगेट है कि हमें दो टू थाउजेंड ट्वेंटी सिक्स तक जो है मिलेट्स के एक्सपोर्ट को 2000 करोड़ तक लेके जाना है। कितना, 2000 करोड़ तक लेके जाना है। तो क्वेश्चन नंबर 8 आंसर हो गया डी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 9 पे। हमें बताना है कि कौन-कौन सी जो इकोसिस्टम सर्विसेज हैं वो वेटलैंड प्रोवाइड करता है। वेटलैंड क्या-क्या करता है, मेन बात वो है, प्योरीफाई करता है हार्मफुल वेस्ट को, मतलब फिल्टर करता है, न्यूट्रिएंट साइक्लिंग करता है, क्लाइमेट चेंज मिटिगेशन करता है, ग्राउंड वाटर रिचार्ज करता है, सारी चीज़ें करता है, ठीक है। तो आंसर हमारा क्या हो गया, डी। ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए अगले क्वेश्चन पे हमें बताना है, हमें बताना है in the context of ecology which of the following statements best describe the ecophene. Ecophene का मतलब क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इकोफीन का मतलब क्या है, इकोफीन का मतलब है, इकोफीन का मतलब है कि जब भी, भी कोई नया एनिमल या कोई भी ऑर्गेनिज्म जब किसी न्यू इन्वायरमेंट में जाता है तो पहला रिस्पॉन्स क्या होता है या उसकी बॉडी में पहला फिनोटाइप या फिजिकल चेंज क्या होता है, उसको बोलते हैं, अ, इकोफीन। जब भी कोई नए इन्वायरमेंट में जाता है तो उसका कैसे फिनोटाइप चेंज होता है या फिर क्या रिस्पॉन्स होता है उसकी बॉडी का, तो उसको बोलते हैं इकोफीन, ठीक है। तो ये है इकोफीन, ठीक है, याद रखना जो पहला रिस्पॉन्स होता है किसी भी फिनोटाइप का उसको बोलते हैं इकोफीन, ठीक है। फर्स्ट रिस्पॉन्स को बोलते हैं इकोफीन, ठीक है, ध्यान रखना इस चीज़ को। तो, अ, अगर लंबे टाइम तक रहे वो कोई भी ऑर्गेनिज्म में जो फिनोटाइप जो होता है, जब लंबे टाइम तक रहने के बाद नए इन्वायरमेंट में, अ, वो उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं इकोटाइप। इसको क्या बोलते हैं, इकोटाइप। लंबे टाइम तक जब किसी दूसरे इन्वायरमेंट में रहते हैं तो जो चेंज हो जाता है फिनोटाइप ऑफ एन ऑर्गेनिज्म, उसको बोलते हैं इकोटाइप। तो क्वेश्चन नंबर 10 आंसर हो गया डी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 11 पे। Light mantle albatross, light mantle albatross क्या है? सबसे पहले है कि, अ, it is a sea bird native to Antarctic seas and forages over the cold Antarctic. बिल्कुल सबसे पहले तो ये अंटार्कटिक में सी बर्ड पाया जाता है। सेकंड है it was recently spotted in India for first time, बिल्कुल फर्स्ट टाइम ये इंडिया में स्पॉट किया गया था।
और आई यू सी एन में ये नियर थ्रेटन की कैटेगरी में आता है, बिल्कुल ये यहाँ पे नियर थ्रेटन की कैटेगरी में आता है। तीनों ही स्टेटमेंट इसकी करेक्ट है। इसके अलावा ये, ये सबसे पहले स्पोर्ट कहाँ किया गया था? तमिलनाडु में स्पोर्ट किया गया था, इंडिया के साउदर्न में ये स्पोर्ट किया गया था, ठीक है। इसको ग्रे मेंटल्ड एल्बेट्रोस भी बोलते हैं, लाइट मेंटल या फिर इसको ग्रे मेंटल्ड एल्बेट्रोस भी बोला जाता है। इसका साइंटिफिक नेम क्या है? इसका साइंटिफिक नेम है फोबेट्रिया, फोबेट्रिया पाल्पीब्रेट, ठीक है, फोबेट्रिया पाल्पीब्रेट इसका वो नाम है, ठीक है। तो यही है क्वेश्चन नंबर इलेवन, आंसर हो गया डी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे। हमें इकोलॉजिकल पिरामिड के बारे में बताना है, नंबर के पिरामिड के बारे में। कौन सी स्टेटमेंट सही है? एक ही सही होगी, सारे पढ़ लो, ठीक है, सारे पढ़ लो, एक ही सही होगी इनमें से। ऊपर से शुरू करते हैं। It represent the total number of individuals of same species at each trophic level. देखो इकोलॉजिकल पिरामिड ऑफ नंबर में क्या होता है, अलग अलग डिफरेंट स्पीसीज अलग अलग इकोनॉमिक अलग अलग लेवल पे, अलग अलग ट्रॉपिक लेवल पे डिफरेंट स्पीसीज को मतलब काउंट करता है, तो ऐसा नहीं है कि सेम स्पीसीज को करता है। सेकंड है in grassland and aquatic system it is spindle shape. Grassland और एक्वेटिक में जो इकोलॉजिकल पिरामिड ऑफ नंबर होता है वो क्या होता है, स्पिंडल शेप होता है। अभी मैं आपको दिखाती हूँ। थर्ड है in the forest, forest ecosystem it is upright. Forest ecosystem में क्या होता है, अपराइट होता है कि नहीं होता है। थर्ड है in aquatic ecosystem it is upright due to decrease in number of individuals from lower level to higher trophic level. तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। एक्वेटिक में क्या होता है, लोअर से हाई, सॉरी हाँ, लोअर ट्रॉपिक लेवल से हायर ट्रॉपिक लेवल में क्या होते हैं, ऑर्गेनिजम्स जो है डिक्रीज होते हैं। कैसे देखो, सबसे पहले यहाँ पे होते हैं फाइटोप्लैंक्टन, जिनका नंबर फाइटोप्लैंक्टन जिनका नंबर बहुत ज़्यादा होता है, उसके बाद होते हैं जू प्लैंक्टन, उसके बाद होते हैं स्मॉल फिशेज, उसके बाद होते हैं लार्ज फिश। तो इस तरह से जो यहाँ का जो मेनली वो होता है ना, नंबर का पिरामिड होता है वो क्या होता है, अपराइट होता है, ठीक है। तो एक्वेटिक सिस्टम का जो ये फाइटोप्लैंक्टन जू प्लैंक्टन, ये क्या रहा है, phytoplankton, zooplankton, small fishes, large fishes, ठीक है। तो ऐसे आता है। तो बिल्कुल यहाँ का जो एक्वेटिक इकोसिस्टम का जो पिरामिड होता है वो क्या होता है, वो तो अपराइट होता ही है, ठीक है। अब मैं आपको दिखाती हूँ, रुको। अभी आप देखो इसमें क्या डायलेमा आपको दिख रहा है, क्या डायलेमा दिख रहा है। सबसे पहले तो आपको दिख रहा होगा कि एक्वेटिक इकोसिस्टम में मैंने अभी बताया कि जो एक्वेटिक इकोसिस्टम में अपराइट होता है, ठीक है, अपराइट होता है जो पिरामिड ऑफ नंबर होता है, तो इसका मतलब एक्वेटिक में स्पिंडल तो नहीं होगा। सेकंड स्टेटमेंट ऐसे रॉन्ग कर सकते हो आप, ठीक है, सेकंड स्टेटमेंट ऐसे रॉन्ग कर सकते हो। और वैसे भी एक्वेटिक इकोसिस्टम में क्या होता है, अपराइट होता है, और ग्रासलैंड इकोसिस्टम में भी क्या होता है, अपराइट होता है, क्योंकि क्या होता है, लोएस्ट लेवल पे होती हैं ग्रासेस, ठीक है, ग्रासेस को खाने वाले फिर उससे कम होते हैं हर्बीवोरस, फिर हर्बीवोरस को होते हैं कार्निवोरस, और फिर होता है टॉप कार्निवोरस, उसको खाने वाले, ठीक है, तो इसका भी अपराइट ही होता है। फिर आता है हमारा फॉरेस्ट इकोसिस्टम। फॉरेस्ट इकोसिस्टम का बोल रहा है अपराइट होता है, तो याद रखना, देखो फॉरेस्ट इकोसिस्टम का जो पिरामिड ऑफ नंबर होता है वो कैसा होता है। मान लो कि एक ट्री है, ठीक है, एक ट्री है, ठीक है, तो वो हो गया प्राइमरी प्रोड्यूसर, ठीक है, उसके ऊपर कंज्यूम करने वाले बहुत सारे हैं, उसी मतलब जो जो हर्बीवोरस होते हैं वो उस पेड़ से मतलब लगभग उन पेड़ को खाते हैं, ठीक है। तो वो प्राइमरी हर्बीवोरस ज़्यादा होते हैं। फिर उसके बाद होते हैं उस पर कार्नि, मतलब हर्बीवोरस के बाद होते हैं कार्निवोरस, उसके बाद होते हैं टॉप कार्निवोरस जैसे कि लायन हो गया। तो ये जो इसका पिरामिड हो गया, किसका, फॉरेस्ट का पिरामिड हो गया, ये हो गया स्पिंडल शेप। ये कैसा, कैसा हो गया, स्पिंडल शेप। तो याद रखना जो फॉरेस्ट इकोसिस्टम का नंबर का पिरामिड होता है वो होता है स्पिंडल शेप, जो ग्रासलैंड का होता है अपराइट इकोसिस्टम, एक्वेटिक इकोसिस्टम का भी क्या होता है, अपराइट होता है, ठीक है। तो हर एक डिफरेंट स्पीसीज को दिखाता है, अ, मतलब डिफरेंट स्पीसीज को दिखाता है हर एक ट्रॉपिक लेवल पे। समझ में आ गया। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व हमारा आंसर हो गया डी। आ जाते हैं किस पे, क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे। हमें बताना है बुगुन लियोचिला के बारे में। किसके बारे में, जो अभी न्यूज़ में आया था बुगुन लियोचिला के बारे में, ये क्या है। सबसे पहले ये एक बोल रहे हैं माइग्रेटरी बर्ड है जो eagle nest wild life sanctuary Arunachal Pradesh में दिखा गया है सीजनली। तो याद रखना ये माइग्रेटरी बर्ड नहीं है, ये एक इंडिजिनस बर्ड है, ठीक है, माइग्रेटरी नहीं है, ये कौन सा बर्ड है, इंडिजीनियस बर्ड है, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट तो हमारी होगी रॉन्ग डायरेक्ट, इसका मतलब थर्ड स्टेटमेंट हमारी क्या है, करेक्ट है, मतलब it has been named in honour of Bugun community जो वहाँ पे रहती है, बिल्कुल ठीक है। सेकंड है it was the first bird to be discovered in India since independence. तो याद रखना ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है, ये पहला बर्ड था इंडिपेंडेंस के बाद जो सर्च किया गया था। कब सर्च किया गया था, नाइनटीन नाइन्टी फाइव में किया गया था। किसने किया था, रमन्ना अत्रेया ने किया था। किसने, रमन्ना अत्रेया ने, रमन्ना अत्रेया ने इसको सर्च किया था। इसका आईयूसीएन स्टेटस क्या है, जब इतना इंपॉर्टेंट बर्ड है तो इसका आईयूसीएन स्टेटस क्या है, इसका आईयूसीएन स्टेटस है क्रिटिकली इंडेंजर्ड में आता है ये, ठीक है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड में आता है क्योंकि इसकी केवल चालीस से, सॉरी चालीस बोल रही हूँ, फोर्टीन से ट्वेंटी तक ही स्पीसीज जो है वो बची हुई हैं अरुणाचल प्रदेश में भी, ठीक है। तो ये है बुगुन लियोचिला। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन हमारा आंसर हो जाता है क्या, बी, ठीक है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे। हमें बताना है विक्रम रॉकेट के बारे में, विक्रम एस रॉकेट के बारे में बताना है। सबसे पहले है इसको इसरो ने प्रारंभ मिशन के अंदर स्टार्ट, मतलब वो किया है, मतलब बनाया है। तो याद रखना ये पहला प्राइवेटली डेवलप्ड व्हीकल है, ये पहला प्राइवेटली डेवलप्ड व्हीकल है, इसको इसरो ने नहीं बनाया है। इसको स्काई रूट, आपने सुनी होगी एक sky root aerospace company Hyderabad based है, टू थाउजेंड एटीन में ही बनी थी स्काई रूट एरोस्पेस। किसने, स्काई रूट एरोस्पेस ने इसको बनाया, ठीक है। तो ये प्राइवेट कंपनी ने बनाया, ये इसरो ने नहीं बनाया। मिशन प्रारंभ क्या है, मिशन प्रारंभ वही है, मिशन, मिशन प्रारंभ है कि मेनली, अ, इंडिया के प्राइवेट सेक्टर की बिगनिंग करना स्पेस लॉन्च मार्केट में, उसी को मिशन प्रारंभ बोला गया है, ठीक है। सेकंड है it can carry heavy payload than S S L V, ये एस एस एल वी से ज़्यादा पेलोड ले सकता है, ये स्टेटमेंट सही है। क्यों ले सकता है, क्योंकि ये लगभग कितना मतलब पेलोड ले सकता है, ये ले सकता है लगभग टू नाइन्टी से लेके फाइव सिक्सटी तक का पेलोड, इतना पेलोड ये लेके जा सकता है। कहाँ पे लेके जाएगा, सन सिंक्रोनस पोलर ऑर्बिट में। कहाँ पे, सन सिंक्रोनस पोलर ऑर्बिट में ये लेके जाएगा, ठीक है। मेनली अभी है कि ये तीन सैटेलाइट्स को लेके जाएगा सब ऑर्बिटल फ्लाइट में, ठीक है, सब ऑर्बिटल फ्लाइट में तीन सैटेलाइट्स को लेके जाएगा।
तो ये पेलोड इतना ले सकता है। तो एस एस एल वी कितना ले सकता है, तो देखना S S L V only three hundred K G तक का जो पेलोड है वो ले सकता है, तो ये तो ज़्यादा भी ले सकता है, तो बिल्कुल ये जो है ज़्यादा पेलोड ले जा सकता है एस एस एल वी से। पी एस एल वी कितना ले जा सकता है, पी एस एल वी की तो बहुत ज़्यादा लिमिट है, सेवन फिफ्टी के जी, कितने सेवन फिफ्टी के जी लिमिट है पी एस एल वी की, तो वो तो और ज़्यादा लेके जा सकता है, ठीक है। एस नाम किस पर रखा है, विक्रम साराभाई पे, मतलब विक्रम एस, विक्रम साराभाई जी पे रखा है। इनका जो इंजन है उसका मतलब आ, आ, क्या नाम है, कलाम एटी, ठीक है। इनके इंजन का नाम क्या है, कलाम एटी, अब्दुल कलाम आज़ाद, अब्दुल कलाम आज़ाद बोल रही हूँ, doctor A P J Abdul Kalam के ऊपर रखा गया है इनका, तो कलाम एटी इनके उसका नाम है, किसका, इंजन का। तो question number fourteen second statement correct है, हमारी फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है, तो हमारा आंसर क्या आ गया, बी। आ जाते हैं फिफ्टीन पे, वल्चर स्पीसीज के बारे में बात करनी है, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, आज बता देती हूँ, हमेशा याद रखना, गलत नहीं होना चाहिए आगे से कभी भी, ठीक है। अ, सबसे पहले है कि जो आ, ये वल्चर स्पीसीज़ है ये रेजिडेंट नहीं है, मतलब इंडिया के इंडिजिनस नहीं है, ये विंटर विजिटर वल्चर्स हैं, ठीक है। ये क्या है, विजिटर वल्चर है, मतलब ये माइग्रेटरी स्पीसीज़ है, ठीक है। तीन ही माइग्रेटरी स्पीसीज़ हैं, एक चीज़ ध्यान रखना, तीन ही माइग्रेटरी स्पीसीज़ हैं वल्चर की। कौन कौन सी हैं, बहुत फेमस हैं। एक तो है सिनरस वल्चर, सिनरस वल्चर, एक है यूरोश यूरेशियन वल्चर और एक है हिमालयन वल्चर, एक है हिमालयन वल्चर। ये तीन वल्चर की जो स्पीसीज़ हैं ये क्या है, माइग्रेटरी स्पीसीज़ हैं। अब इनमें से देख लो माइग्रेटरी कौन सी हैं। अब आप अगर आपने अगर ये भी पढ़ रखा है ना कि और सारी जितनी भी मैं पढ़ाऊंगी ना वो सारी रेजिडेंट स्पीसीज़ होंगी, ठीक है, वो सारी इंडिया में पाई जाएंगी, लेकिन ये क्या है, विजिटर स्पीसीज़ हैं। सिनरस वल्चर, यूरेशियन वल्चर और मतलब यूरेशियन वल्चर और हिमालयन वल्चर, ये तीन क्या है, माइग्रेटरी स्पीसीज़ हैं। तो इनमें से केवल एक ही आपको माइग्रेटरी स्पीसीज़ दिख रही होगी, डायरेक्ट आंसर लग जाएगा उसका, ठीक है। चलो ये आपको नहीं पता था, ठीक है। अब आपको एक चीज़ उसके बारे में और क्या पता चल गई, इसका जो स्टेटस है वो क्या है, लिस्ट कंसर्न है, ये लिस्ट कंसर्न है, समझ में आ गया, ये क्या है, लिस्ट कंसर्न है। तीसरी चीज़ क्या समझ में आई, ये शेड्यूल फोर में, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में भी इनको शेड्यूल फोर में डाला गया है, समझ में आ गया, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। ये याद रख लेना कि यूरेशियन के बारे में बात चल रही है सारी, और ये आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। इंडिया में वल्चर की नौ स्पीसीज पाई जाती हैं, इंडिया में वल्चर की नौ स्पीसीज पाई जाती हैं, ठीक है, ध्यान रखना, इंडिया में वल्चर की नौ स्पीसीज पाई जाती है, नाइन, ठीक है, नाइन स्पीसीज पाई जाती हैं। कौन कौन सी पाई जाती हैं, देखो नौ स्पीसीज में थे में से उनका कुछ आयुसीएन स्टेटस भी होगा। एक स्पीसीज ऐसी है जिसका लिस्ट कंसर्न स्टेटस है, वो है इंडियन ग्रिफन। कौन सी है, इंडियन ग्रिफन, ठीक है। इंडियन ग्रिफन जो है वो क्या है, लिस्ट कंसर्न स्पीसीज है जो इंडिया में पाई जाती है। एक क्या है, इंडेंजर्ड स्पीसीज है। इंडेंजर्ड स्पीसीज क्या है, इजिप्टियन जो वल्चर है, इजिप्टियन जो वल्चर है वो क्या है, एक Egyptian vulture, Indian griffon vulture, Indian Egyptian जो वल्चर है वो इंडेंजर्ड स्पीसीज है। ई से इजिप्टियन वल्चर, ई से इंडेंजर्ड, याद रखना। इंडिया में एक रेजिडेंट वल्चर की स्पीसीज है जो इंडेंजर्ड है, वो कौन सी है, इजिप्टियन वल्चर, ठीक है। लिस्ट कंसर्न मैंने बता दिया इंडी, इंडियन ग्रिफन, ठीक है। तीन स्पीसीज हैं जो हमारी नियर थ्रेटेंड है, जो है नियर थ्रेटेंड। तीन स्पीसीज इंडिया में पाई जाती हैं जो क्या है, नियर थ्रेटेंड है।
नियर थ्रेटेंड कौन सी है? एक नियर थ्रेटेंड तो हमने अभी पढ़ ली, कौन सी? कोई सी भी नहीं पढ़ी, ठीक है। एक नियर देखो पढ़ ली हमने एक, ठीक है। तो नियर थ्रेटेंड में तीन स्पीसीज आती है, एक तो हिमालयन ग्रिफन, ठीक है, एक तो है हिमालयन ग्रिफन, दूसरी है सिनरस वल्चर और चौथी तीसरी है बियर्डेड वल्चर। तो ये जो दो स्पीसीज बच गई ये कौन सी है? लिस्ट कंसर्न है। जो माइग्रेटरी में ये दो बच गई ये कौन सी है? ये नियर थ्रेटेंड है। ये क्या है? नियर थ्रेटेंड है। तो ध्यान रखना ये दोनों क्या है? नियर थ्रेटेंड है। तो सिनरस वल्चर क्या है? नियर थ्रेटेंड है। हिमालयन ग्रिफन क्या है? नियर थ्रेटेंड है। यूरेशियन क्या है? लिस्ट कंसर्न है, ठीक है। तो ये सिनरस और इससे आपको वहाँ से याद हो जाएंगी। और एक आपको याद रखनी है बियर्डेड वल्चर जो नियर थ्रेटेंड है। इसके अलावा चार स्पीसीज बच गई, बहुत इंपॉर्टेंट है, वो किस में है याद रखना। जितनी भी स्पीसीज हैं अदर बची हुई वो क्रिटिकली इंडेंजर्ड में आती हैं। वो किस में आती हैं? क्रिटिकली इंडेंजर्ड में आती हैं। वो कौन सी स्पीसीज है? चार स्पीसीज हैं जो क्रिटिकली इंडेंजर्ड में आती हैं। कुछ कौन सी? एक तो ओरिएंटल वाइट बैक्ड वल्चर, एक तो ओरिएंटल वाइट बैक्ड वल्चर है, एक सिलेंडर बिल्ड वल्चर है, एक लॉन्ग बिल्ड वल्चर है और एक रेड हेडेड वल्चर है, ठीक है। एक रेड हेडेड वल्चर है, एक लॉन्ग बिल्ड वल्चर है, एक स्लेंडर बिल्ड वल्चर है, एक ओरिएंटल वाइट बैक्ड वल्चर है। ये सारे क्या हैं? क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पीसीज हैं। किसकी? वल्चर की, जो इंडिया में पाई जाती हैं, ठीक है, ठीक है। याद रखना इन सब चीज़ों को, याद रखना इन सब चीज़ों को। और आ, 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 ये, ये, ये सारे ही किस में आते हैं? शेड्यूल फोर में आते हैं। याद रखना डब्ल्यू ए, डब्ल्यू पी ए के शेड्यूल फोर में आते हैं ये सारे, जितने भी माइग्रेटरी स्पीसीज हैं वो शेड्यूल फोर में आती हैं। ये बियर्डेड वल्चर किस में आता है? ये, ये मैंने बता दी ये किस में आती हैं, ये अभी मैंने बताया ये शेड्यूल फोर में आती हैं। ये किस में आती है बियर्डेड वल्चर? ये शेड्यूल वन में आती है। ये किस में आती है? शेड्यूल वन में आती है। और इनमें से भी ये जो ऊपर वाली तीन है ये भी शेड्यूल वन में आती है, ये भी किस में आती है? शेड्यूल वन में आती है। और इसके अलावा जितनी भी बच गई वो शेड्यूल फोर में आती हैं, ठीक है। तो मैंने वन वाली स्पीसीज बता दी, तीन क्रिटिकली इंडेंजर्ड में से हैं और बियर्डेड वल्चर है। ये चार स्पीसीज ऐसी हैं जो शेड्यूल वन में आती हैं। इसके अलावा जितनी बच गई वो सारी शेड्यूल फोर में आती हैं, ठीक है। वो सारी किस में आती है? शेड्यूल फोर में आती हैं। और किसका क्या आई यू सी एन स्टेटस है इसके बेसिस पे आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब आप पूछो रेड हेडेड वल्चर क्या है? Critically endangered. Slender billed vulture क्या है? Critically endangered. इजिप्टियन वल्चर क्या है? ये है इंडेंजर्ड, ठीक है। अब आपको आंख बंद करके एक काम करना, अगर आपको याद ना हो एक बार फिर से इसको देख लेना, ठीक है। Least concern, endangered, near threaten, एक बार आपको याद हो गया ना तो आपको काफ़ी सारी आसानी रहेंगी। क्या इंडिया में भी कोई, अ, प-, प्रो, मतलब कोई ऐसा प्रोग्राम चलाया जा रहा है कि हम वल्चर की स्पीसीज को प्रोटेक्ट कर सकें? बिल्कुल चलाया जा रहा है। वल्चर एक्शन प्लान वल दो हज़ार बारह में क्वेश्चन आया था इस पर, ठीक है। तो वल्चर एक्शन प्लान 2020 से 25 के बीच में चला रहा है। वल्चर एक्शन प्लान ये 20 से 25 के बीच में चलाया जा रहा है। और डिक्लोफिनेक जो एक दवाई है जिसके कारण वल्चर की स्पीसीज खत्म हो रही है, उसको मतलब मिनिमम यूज़ करने के लिए चलाया जा रहा है। और ये किस कौन चला रहा है? Ministry of environment forest and climate change चला रही है। वल्चर केयर सेंटर भी खोला जा रहा है, ठीक है। वल्चर वल्चर केयर सेंटर भी खोला गया है, कहाँ पे? पिंजौर हरियाणा में। कहाँ पे? पिंजौर हरियाणा में खोला गया है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना, मैंने बता दिया। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आंसर हो गया सी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे। हमें बताना है क्रोकोडाइल्स के बारे में। अब देखो, आप, आपको पता होगा कि तीन टाइप के इंडिया में क्रोकोडाइल पाए जाते हैं। बोल रहे हैं उसके बारे में क्या स्टेटमेंट सही नहीं है। मैं आपको है ना एक बार सबसे पहले क्रोकोडाइल के बारे में बता ही देती हूँ, ठीक है। उससे आपको ये पता चलेगा, पता खुद ही चल जाएगा कि क्या स्टेटमेंट सही नहीं है। देखो इंडिया में क्रोकोडाइल की तीन स्पीसीज पाई जाती हैं, ठीक है। अगर हमें बताऊँ क्रोकोडाइल की तीन स्पीसीज पाई जाती हैं इंडिया में, वन टू थ्री, ठीक है। एक सेकेंड रुक जाओ, ठीक है। उनमें कौन कौन से आते हैं, उनमें कौन कौन से आते हैं, ये पेन दिखाई नहीं दे रहा था मेरे को भी, ठीक है। तो क्रोकोडाइल की कौन कौन सी स्पीसीज आती हैं, सबसे पहले आपने सुनी होगी घड़ियाल, कौन सी होगी? सुनी होगी घड़ियाल। उसके बाद कौन सी होगी? मगर, ठीक है, या फिर इसको क्या बोलते हैं, मैरीन, वो भी बोलते हैं, मैरीन नेचर का होता है ये मगर। एक होता है सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल, एक कौन सा होता है? सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल, ठीक है। तो ये तीन टाइप के क्रोकोडाइल पाए जाते हैं इंडिया में। सबसे लार्जेस्ट इसमें कौन सा है? सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल। कौन सा है सबसे लार्जेस्ट? कौन सा है? सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल सबसे लार्जेस्ट है, ठीक है। इसको मैन ईटर भी बोला जाता है। इसको क्या बोला जाता है? मैन ईटर क्रोकोडाइल भी बोला जाता है, ठीक है। कहाँ कहाँ पाया जाता है मेनली, कहाँ कहाँ पाया जाता है? जैसे कि उड़ीसा, अंडमान निकोबार, वेस्ट बंगाल, ये इस एरिया में मेनली ये पाया जाता है सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल। अगर आईयूसीएन स्टेटस वगैरह की बात करें, देखो तीनों का ही, तीनों का ही जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में जो है वो शेड्यूल वन में है और जो साइट्स है उसके अपेंडिक्स वन में है, ठीक है। तीनों ही, ठीक है, तीनों ही वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के शेड्यूल वन में और साइट्स के अपेंडिक्स वन में है, ठीक है, ध्यान रखना इसको। ये चलो ये तो तीनों का सेम हो गया, लेकिन तीनों के आईयूसीएन स्टेटस अलग अलग है, ठीक है। तो सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल का आईयूसीएन स्टेटस है लीस्ट कंसर्न, ठीक है, ये क्या है? लीस्ट कंसर्न। फिर आ गया हमारा मगर क्रोकोडाइल, इसको एग लेइंग भी बोलते हैं। ये क्या करता है? एग ले करता है, ये एग लेइंग क्रोकोडाइल है, एग लेइंग क्रोकोडाइल है ये। और क्या बोलते हैं इसको? होल नेस्टिंग भी बोलते हैं, नेस्ट बनाता है ये, होल करके नेस्ट बनाता है, ठीक है। और इंडियन सब कॉन्टिनेंट में ही ये रिस्ट्रिक्टेड है, ठीक है, इंडियन सब कॉन्टिनेंट में ही ये क्या है? रिस्ट्रिक्टेड है, रिस्ट्रिक्टेड है, ठीक है। इसका आईयूसीएन स्टेटस क्या है? इसका आईयूसीएन स्टेटस है वल्नरेबल। क्या है इसका आईयूसीएन स्टेटस है? वल्नरेबल। और तीसरा हमारा बच गया कौन सा?
घड़ियाल। तीसरा हमारा कौन सा बच गया, घड़ियाल। घड़ियाल जो है याद रखना ये क्लीन वाटर का इंडिकेटर है, ठीक है। ये क्या है, क्लीन वाटर का इंडिकेटर है, क्लीन वाटर का इंडिकेटर है। और क्या नाम लेते हैं, लेस हार्मफुल है दूसरों से, सॉरी लेस हार्मफुल है दूसरों से। इसके अलावा फिश ईटिंग भी इसको बोलते हैं, ये फिशेस को ईट करता है, फिश ईटिंग भी इसको बोलते हैं, ठीक है। चंबल रिवर में मेनली ये पाया जाता है, चंबल भी इसमें पाया जाता है ये मेनली। इसका आयुसीएन स्टेटस क्या है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, ठीक है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड। तो याद रखना जो घड़ियाल है उसका स्टेटस है क्रिटिकली इंडेंजर्ड, फिर उससे कम पे आ जाता है वल्नरेबल जो मगर है, और उसके बाद आता है सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल जो किसमें किसमें है, लिस्ट कंसर्न में है, ठीक है। यही तीन टाइप के पाए जाते हैं। अब क्वेश्चन देखना आप, ठीक है, ये अगर आपको याद हो गया हो एक बार फिर से कर लो। पहला क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, दूसरा वल्नरेबल है, तीसरा क्या है, लिस्ट कंसर्न है। एक बार एक ऐसे ही आपके माइंड में छप जाएगा ना तो आपको हमेशा के लिए ध्यान रहेगा, ठीक है। अब क्वेश्चन पे आते हैं। आ, देखो क्या चीज़ सही नहीं है। सबसे पहले घड़ियाल को फिश ईटिंग बोला गया है और ये फ्रेश वाटर भी है, बिल्कुल दोनों ही चीज़, ये तो सही है भाई। सेकंड है मगर क्रोकोडाइल जो है वो फ्रेश वाटर है, अभी मैंने बताया जो मगर है वो क्या है, मेरीन वाटर है, तो इसका मतलब गलत स्टेटमेंट क्या होगी, बी। समझ में आया क्यों क्यों मैंने करवाए हैं ये, बिल्कुल आ गया, ठीक है। सी है सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल जो है वो लार्जेस्ट है, मैंने बताया वो सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल लार्जेस्ट नहीं है, ठीक है, नॉट करेक्ट बताना है, ठीक है, ये नॉट करेक्ट तो बी भी है, ठीक है। Salt water crocodile is largest reptile and living reptile and crocodile, देखो सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल जो है वो लार्जेस्ट रेप्टाइल है, ठीक है, लार्जेस्ट क्रोकोडाइल है, ये रेप्टाइल्स में शायद नहीं है, ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान देख, देख लेना आप, ठीक है। तो याद रखना ये हो सकता है ठीक हो ये, ठीक है। हाँ यार सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल तो लार्जेस्ट ही है, मैं क्या बोल रही हूँ, सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल तो लार्जेस्ट ही है, लिविंग रेप्टाइल एंड क्रोकोडाइल अभी बताया मैंने, ठीक है। फिर है घड़ियाल, घड़ियाल किस में आता है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड में आता है, ठीक है, घड़ियाल किस में आता है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड में आता है, तो ये सही है। तो सारे ही स्टेटमेंट सही है, दिमाग मेरा ही नहीं है तो आपका कहाँ से होगा, ठीक है, तो सही है ये, ठीक है। तो क्या ही लिख रही हूँ मैं, ठीक है, सारे और सारे स्टेटमेंट सही हैं, सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग है, आपने जो एक्सप्लेनेशन मैंने बताया उसके बेस पे आपने कर लिया होगा, आंसर हो गया बी, ठीक है। आ जाते हैं नेक्स्ट पे, हमें बताना है शिस्टोसिरका ग्रिगेरिया नोमेडाक्राइस सुकिनाटा एंड एनाक्राइडियम एसपी क्या है। देखो आपको एक, चाहे आपको ये समझ में आया हो या ना आया हो, आपको एक चीज़ देख के ज़रूर पता चल गया होगा कि ये ग्रीगेरिया केवल एक ही स्पीसीज में यूज़ होता है, ठीक है। आपको तुक्के लगाने हैं वहाँ पे, आपको नहीं आता मिलेगा, ठीक है। तो ये क्या है, ये लोकस्ट की स्पीसीज है, लोकस्ट अटैक होते हैं ना, they are species involve in locust pest swarm attack on crop field, ठीक है। तो ये क्या है, ये लोकस्ट्स हैं सारी, ठीक है, ये क्या है, लोकस्ट हैं सारी। तो ये ये जो ग्रिगेरिया वाली है ये सबसे फेमस है, इसको बोलते हैं डेजर्ट लोकस्ट। इसको क्या बोलते हैं, डेजर्ट लोकस्ट बोलते हैं, ठीक है, तो ये फेमस है। फिर है ये नोमेरा वाली, नोमेरा को बॉम्बे लोकस्ट भी बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, इसको बॉम्बे लोकस्ट भी बोलते हैं। इसके अलावा जो एनाकार्डिया एसपी है ये इसको ट्री लोकस्ट बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, ट्री लोकस्ट बोलते हैं। एक और फेमस लोकस्ट है जिसको बोलते हैं माइग्रेटरी लोकस्ट, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं, माइग्रेटरी लोकस्ट उसको बोलते हैं। माइग्रेटरी लोकस्ट जो है उसका नाम क्या है, उसका नाम है लोकस्टा माइग्रेटोरिया, लोकस्टा, इसीलिए उसका नाम नहीं दिया, ठीक है, लोकस्टा माइग्रेटोरिया, कहीं ये समझना चाहिए वो लोकस्ट की स्पीसीज है। तो ये सारी ही किसकी स्पीसीज हैं, लोकस्ट की स्पीसीज हैं। और क्लाइमेट चेंज के कारण या उन पे इनके मतलब इनके अटैक्स जो हैं इंक्रीज हो रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 18 हमें बताना है कौन से बायोस्फीयर रिजर्व की बात चल रही है, आज ही हमने की है। सबसे पहले ये हिमालय के लीवर्ड साइड में पाया जाता है, कौन सा ऐसा है जो हिमालय के लीवर्ड साइड में पाया जाता है, ठीक है, मेरे ख्याल से तो आपने अभी कर दिया होगा। सेकंड है a huge seasonal variation is seen in climatic condition of this region. यहाँ पे पिन वैली नेशनल पार्क है, कीबर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, स्नो लेपर्ड्स यहाँ पे पाए जाते हैं, Chandratal lake important Ramsar site यहाँ पे पाई जाती है। तो किस बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में बात चल रही है, तो किसके बारे में बात चल रही है, कोल्ड डेजर्ट के बारे में बात चल रही है। आज मैंने आपको सारे बता दिए हैं, ठीक है, कोल्ड डेजर्ट के बारे में बात चल रही है और बता दिए मैंने आपको सारे, ठीक है। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर कंप्लीट, ठीक है, क्वेश्चन नंबर कंप्लीट। और बायोस्फीयर रीजन आपको सारे दिखा दिए थे, ठीक है, टोटल 18 है। और आ, देखो मैन एंड बायोस्फीयर जो प्रोग्राम है वो कब स्टार्ट किया गया था, यूनेस्को ने मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम, देखो यूनेस्को का मैं मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम के बारे में तब नहीं बताता, यूनेस्को का मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम कब स्टार्ट किया गया था, 1971 में स्टार्ट किया गया था, ताकि जो पीपल और इन्वायरमेंट के बीच में जो रिलेशन है उसको इम्प्रूव किया जा सके on the basis, on the scientific basis, scientific basis के ऊपर उस रिलेशन को इम्प्रूव किया जा सके, उसके बेसिस पे किया गया था, ठीक है। और मेनली बायोस्फीयर्स में क्या होता है, बायोस्फीयर कैसे कंजर्व करता है, बायोस्फीयर कंजर्व करता है, उसमें तीन जोन बनाए जाते हैं बायोस्फीयर में, एक कोर जोन, एक बफर जोन, एक ट्रांजिशन जोन, एक कोर जोन, एक बफर जोन, एक ट्रांजिशन जोन, तीन जोन बनाए जाते हैं जिसके बेस पे कोर जोन में बिल्कुल भी एक्टिविटीज़ अलाउड नहीं होती है, बफर जोन में थोड़ी बहुत अलाउड होती है और ट्रांजिशन जोन में मेनली कम्युनिटीज़ अलाउड होती हैं वहाँ पे कुछ कुछ काम करने के लिए। मेनली बायोडाइवर्सिटी को प्रमोट करने के लिए ट्रेडिशनल ह्यूमन लाइफ के साथ बायोस्फीयर रिजर्व्स बहुत इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन भी आया था कि बायोस्फीयर रिजर्व्स की डेफिनेशन क्या है, 2014 में इस पे क्वेश्चन आया हुआ है। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर 18 मैंने करवा दिया, पहले ही आंसर आगे बी आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 19 पे। बायो प्रोस्पेक्टिंग क्या होता है, आपने सुना तो होगा ही बायो प्रोस्पेक्टिंग क्या होता है। सबसे पहले ये प्रोसेस है डिस्कवरी और कमर्शलाइजेशन की नए नए प्रोडक्ट्स जो बायोलॉजिकल रिसोर्सेज के ऊपर बेस होते हैं। इसमें मेनली केमिकल कंपाउंड, जीन और माइक्रो ऑर्गेनिज्म इन्वॉल्व होते हैं और इससे न्यू मेडिसिनल जो ड्रग्स हैं उसकी भी डिस्कवरी हो सकती है। तो तीनों ही स्टेटमेंट इसकी सही है, ठीक है। इससे डेवलपिंग कंट्रीज़ जो हैं वो और जो इंडिजिनस कम्युनिटी है उस वो इनकम जनरेट कर सकती है नए नए बायोलॉजिकल रिसोर्सेज का यूज़ करके, ठीक है। और बहुत सारे नागोया प्रोटोकॉल के अंदर जो मेनली वो है उनको मतलब फॉलो करना पड़ेगा बायो प्रोस्पेक्टिंग अगर आपको करनी है तो। क्वेश्चन नंबर 19 आंसर हो गया डी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 20 पे। हमें बताना बैथीपेलाजिक जोन ऑफ ओशन के बारे में। बोल रहे हैं कि बैथीपेलाजिक जोन सबसे पहले बायोलुमिनेसेंस से ये इल्यूमिनेटेड होते हैं, तो बिल्कुल इल्यूमिनेटेड होते हैं। बॉटम मोस्ट लेयर नहीं है, बॉटम मोस्ट नहीं है। जो हेडी, जो हैडल पिलेजिक जोन है, जो हैडल पिलेजिक जोन है वो क्या होता है, सबसे बॉटम मोस्ट होता है। और अ, बोल रहे हैं कि जो सी क्रिएचर्स होते हैं वे ब्लैक और रेड के होते हैं क्योंकि वहाँ पे सनलाइट नहीं होती है। स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। फर्स्ट एंड थर्ड सही है और सेकंड स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग है। कौन कौन से जोन होते हैं याद रखना, E M B A H याद रखना, ठीक है। E M B A H zone होते हैं मेनली, ये मतलब ऊपर से लेके नीचे तक। ये होता है एपीपेलेजिक जोन, ये होता है मीजोपेलेजिक जोन, इसके बाद आता है बैथीपेलेजिक जोन, इसके बाद आता है एब्स, एब्सो, मतलब क्या होता है ना, मैं स्पेलिंग लिख देती हूँ, एब्सो, एब्सोपेलेजिक जोन, और इसके बाद होता है हैडल पेलेजिक जोन, ठीक है, हैडल पेलेजिक जोन। तो ये सारे जोन होते हैं जिसमें सबसे नीचे वाला कौन सा होता है, हैडल पेलेजिक जोन होता है। तो क्वेश्चन नंबर 20 आंसर हो गया बी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 21 पे। कार्टेजीना प्रोटोकॉल ऑन बायोसेफ्टी के बारे में बताना है। कार्टेजीना प्रोटोकॉल ऑन बायोसेफ्टी, हम्म, सबसे पहले देखो, आ, देख लेते हैं। सबसे पहले it regulates the transboundary movement of living modified organisms resulting from biotechnology. बिल्कुल बायोटेक्नोलॉजी से जो लिविंग मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म है उनके ट्रांसबाउंड्री मूवमेंट को रेगुलेट करता है। सेकंड है the protocol establish a biosafety clearing house to facilitate the exchange of information on living modified organism. बिल्कुल जो ये प्रोटोकॉल है ये बायोसेफ्टी क्लियरिंग हाउस को मतलब एस्टेब्लिश करता है। ये भी स्टेटमेंट सही है, दोनों ही स्टेटमेंट सही है। तो हमारा आंसर क्या आ जाता है, सी। कार्टेजीना प्रोटोकॉल कब आ, मतलब बना था, मतलब टू थाउ-, टू थाउजेंड में अडप्ट किया गया था। फोर्स में कब आया था, ये फोर्स में आया था 3 साल बाद 2003 में। मेनली किसके लिए है, ताकि बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट किया जा सके पोटेंशियल रिस्क से जो लिविंग मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म कोज करते हैं। मेनली मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी या लिविंग मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म जो भी थ्रेट पोज कर रहे हैं बायोडाइवर्सिटी के, उन, उनके रिस्क को कम से कम किया जाए, इसको बोला जाता है कार्टाजेना प्रोटोकॉल ऑन बायोसेफ्टी, ठीक है। कार्टाजेना प्रोटोकॉल ऑन बायोसेफ्टी ये मेनली किसका सब पार्ट है, ये किसका सब पार्ट है, ये आपने सुना होगा convention on biodiversity. Convention on biodiversity का आपने एक कन्वेंशन सुना होगा सी बी डी, ठीक है। कन्वेंशन ऑन बायोडाइवर्सिटी का आपने कन्वेंशन सुना होगा, कब बना था, 1993 में हुआ था ये। ये एक, अ, लीगली बाइंडिंग ट्रीटी है। ये क्या है, लीगली बाइंडिंग ट्रीटी है। इसका मेन एम क्या है, कंजर्वेशन, सस्टेनेबल यूज और fair and equitable sharing of benefits जो जेनेटिक रिसोर्सेज के हैं वो, ठीक है। इसके मेन तीन, तीन ही इसके मेन ऑब्जेक्टिव है, एक तो कंजर्वेशन, एक सस्टेनेबिलिटी और एक फेयर एंड इक्विटेबल यूज।
of genetic resources, ठीक है। और मेनली लगभग सब कंट्रीज़ ने इसको रेटिफाई कर दिए कर रखा है, लेकिन यूएसए ने इसको रेटिफाई नहीं कर रखा। साइन तो कर रखा है लेकिन यूएसए ने इसको रेटिफाई नहीं कर रखा है, याद रखना। सीबीडी में यही है कि, अ, कन्वेंशन ऑन बायोडाइवर्सिटी को किसने मतलब रेटिफाई नहीं किया, यूएसए ने इसको रेटिफाई नहीं किया है। इसके हेडक्वार्टर्स या सेक्रेटरीट कहाँ पे है, मॉन्ट्रियल में, ठीक है। कहाँ पे है इसके सेक्रेटरीट, मॉन्ट्रियल कनाडा में इसके सेक्रेटरीट है। और किसके अंडर काम करता है, यूएनईपी के अंडर काम करता है। किसके अंडर, यूएनईपी के अंडर काम करता है। यूएनईपी कब बना था, यूएनईपी बना था 1972 में, जब स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस हुई थी, कन्वेंशन हुई थी, मेरे को बताना, ठीक है, कन्वेंशन ऑन ह्यूमन इन्वायरमेंट पे कुछ हुई थी, तो वहाँ पे ये बना था यूएनईपी। तो उसके अंडर ये मेनली कन्वेंशन ऑन बायोडाइवर्सिटी काम करता है। इसके अंडर देखो, ये तो हो गया, मैंने कन्वेंशन ऑन बायोडाइवर्सिटी के बारे में बताया। इसके अंडर दो मेनली प्रोटोकॉल हुए, एक तो कार्टाजेना प्रोटोकॉल हो गया, एक दूसरा प्रोटोकॉल भी सीबीडी के अंडर हुआ, उसको बोलते हैं नगोया प्रोटोकॉल, ठीक है। नगोया प्रोटोकॉल, ये नगोया प्रोटोकॉल कब हुआ था, ये 10 साल बाद, मतलब 2010 में हुआ था। फोर्स में कब आया, ये 2014 में फोर्स में आया है। ये किसके लिए है, ताकि जो जेनेटिक रिसोर्सेज है उनका फेयर एंड इक्विटेबल यूज़ हो सके, जो भी उनका मतलब यूज़ करता है तो फेयर एंड इक्विटेबल शेयरिंग भी होनी चाहिए उनकी, ठीक है। इसके बाद मतलब और क्या आया है, इसके बाद बायोडाइवर्सिटी पे स्ट्रेटेजिक प्लान इंडिया ने बनाया है, आयाची बायोडाइवर्सिटी, आयाची बायोडाइवर्सिटी टारगेट्स भी इंडिया ने बनाए 2010 से लेके 20 तक के, ताकि कुछ बायोडाइवर्सिटी के टारगेट्स को वो किया जा सके, इंडिया में वो अचीव किया गया, उसके मतलब वो किया गया। इंडिया में एक बायोडाइवर्सिटी एक्ट भी बनाया गया, बायोडाइवर्सिटी एक्ट 2002 को इनेक्ट किया गया, ताकि मतलब जो ये है कन्वेंशन ऑन बायोडाइवर्सिटी इंडिया उसका सिग्नेटरी है, तो उसको मतलब इन्फोर्स करने के लिए इंडिया ने इनेक्ट किया बायोडाइवर्सिटी एक्ट 2002, ठीक है। और फिर उसके अंडर एक अथॉरिटी बनाई, नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी 2003 में बनाई नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी। इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे है, चेन्नई तमिलनाडु में है, ये भी इन्होंने बनाई, ठीक है। और इसके अलावा यूएन ने 2010 से लेके सॉरी 2011 से लेके 20 तक के जो डिकेड है उसको क्या बोला गया, उसको यूएन ने डिक्लेयर किया यूएन डिकेड ऑन बायोडाइवर्सिटी, ठीक है। क्या क्या किया, यूएन डिकेड ऑन बायोडाइवर्सिटी, ठीक है, यूएन डिकेड ऑन बायोडाइवर्सिटी घोषित किया 2011 से 20 को, किसने, यूएन ने। तो ये सारी ही स्टेटमेंट ध्यान रखना, इंडिया ने क्या किया है, आईओची बायोडाइवर्सिटी टारगेट, ये वो फलाना दिखाना सब मैंने बता दिया है। तो क्वेश्चन नंबर 21 हमारा आंसर हो गया सी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 22 पे। अभी देखो नगोया प्रोटोकॉल आएगा, कन्वेंशन ऑन बायोडाइवर्सिटी आएगा या फिर कार्टाजेना आएगा, अब मैं नहीं बताऊंगी, ठीक है। फिर बहुत सारे बच्चे लास्ट टेस्ट में बोलते हैं मैम आपने तो बिल्कुल ऐसे निकाल दिया, क्योंकि मैं पहले बता चुकी हूँ, मैं दोबारा नहीं रिपीट करती हूँ, ठीक है। मैं केवल एक ही बार रिपीट करूँगी और तभी आपको याद करना है तो कर लेना, अदरवाइज़ फिर आपका छूट जाएगा। मेरे को इतनी मेरे में एनर्जी नहीं है कि मैं आपके लिए बिल्कुल लगी रहूँ, हर बार बताती रहूँ, नहीं उतना ही मैं नहीं बताऊँगी, ठीक है। अब है कि बायोपायरेसी क्या होता है, which of the following steps are taken by India to prevent biopiracy. Biopiracy क्या होती है, बायोपायरेसी होती है कि नेचुरल नॉलेज का, नेचर की नॉलेज का, जो इंडिजिनस पीपल की जो नॉलेज है उसको यूज़ करना उनकी बिना परमिशन के या उनको बिना फाइनेंशियल गेन दिए उनकी चीज़ों का यूज़ करना, उसको बोलते हैं बायोपायरेसी।
तो बोल रहे हैं कि इंडिया ने यूएन कन्वेंशन ऑन बायोडाइवर्सिटी को रेटिफाई कर रखा है, अभी मैंने बताया कर रखा है। बायोडाइवर्सिटी एक्ट 2002 रेगुलेट करता है बायोलॉजिकल रिसोर्सेज को और ट्रेडिशनल नॉलेज को, ताकि इक्विटेबल शेयरिंग हो सके, बिल्कुल इसीलिए इंडिया ने इनेक्ट किया है। Third, traditional knowledge digital library बनाई गई है जिसमें ट्रेडिशनल नॉलेज और उसके बारे में बताया गया है कि हमारी ट्रेडिशनल नॉलेज क्या क्या है। तो तीनों ही स्टेटमेंट हमारी इसके बारे में करेक्ट हैं, ठीक है, तीनों ही स्टेटमेंट हमारी करेक्ट है। क्या ऐसे एग्जाम्पल हुए हैं जो बायोपायरेसी के हैं? बिल्कुल, जैसे कि नीम का पेटेंट ले रखा है एक तो नीम पेटेंटिंग, तो नीम के नॉलेज तो हमारे जो बुजुर्ग हैं उनको इतने सालों से थी कि भाई इसके क्या क्या बेनिफिट्स होते हैं, तो उस पर पेटेंट कोई लेगा तो फिर ये रॉन्ग है ना। तो ये ट्रेडिशनल नॉलेज को मेनली यूज़ किया जा रहा है। इसके अलावा बासमती पे बायोपायरेसी हो रही है या फिर इंडियन वीट पे बायोपायरेसी हो रही है, तो ये सारी चीज़ें ही बायोपायरेसी के एग्जाम्पल। तो क्वेश्चन नंबर 22 आंसर हो गया डी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 23 पे। अब ये क्वेश्चन बिल्कुल ना कराऊँ तो मैं चलेगा मेरे ख्याल से मेरा, है ना, मेरे, मेरे को ऐसा लगता है चलना चाहिए अब तो। देखो सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही करवाया है। जो सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल है वो क्या था, लिस्ट कंसर्न था। क्या था, सबसे लास्ट वाला था, लिस्ट कंसर्न था। मैंने बताया था पहले क्रिटिकली इंडेंजर्ड था, फिर वल्नरेबल कैटेगरी थी, यहाँ पे घड़ियाल था, यहाँ पे क्या था वो मगर था, और यहाँ पे सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल था, और यहाँ पे क्या था, लिस्ट कंसर्न था, ठीक है। तो ये ऐसे मैंने करवाए थे, तो ये लिस्ट कंसर्न वाला है। तो हमें बताना है क्रिटिकली इंडेंजर्ड, तो थर्ड तो नहीं है, तो थर्ड स्टेटमेंट कट हो गई। Himalayan griffon vulture, Himalayan vulture मैंने बताया था कि ये एक माइग्रेटरी स्पीसीज है, ठीक है, ये एक माइग्रेटरी स्पीसीज है और ये किस में आती है, ये वल्नरेबल कैटेगरी में आती है। किस में आती है, वल्नरेबल कैटेगरी में आती है, सॉरी वल्नरेबल नहीं, सॉरी नियर थ्रेटेंड में आती है। किस में आती है, ये नियर थ्रेटेंड में आती है। हिमालयन ग्रिफन किस में आती है, नियर थ्रेटेंड में आती है, मेरे को याद आ गया, ठीक है। तो ये नियर थ्रेटेंड में आती है, तो सेकंड स्टेटमेंट भी रॉन्ग हो जाती है, तो डायरेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाता है, ए, ठीक है। डायरेक्ट आंसर क्या आ जाता है, ए। हॉक्सबिल टर्टल, ये भी हम करवा चुके हैं और ये वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के शेड्यूल 1 में आता है और साइट्स के अपेंडिक्स 1 में आता है, ठीक है। सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल भी वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के 1 में आता है और ये शेड्यूल के 1 में आता है। लेकिन जो हिमालयन जो ग्रिफन वल्चर है ये नियर थ्रेटेंड है और ये किस में आता है, मेनली साइट्स के अपेंडिक्स 2 में आता है, ठीक है, ध्यान रखना है इसको। क्वेश्चन नंबर 23 आंसर हो गया ए। आ जाते हैं 24 पे। Methane alert and response system के बारे में बताना है। सबसे पहले है ये एक न्यू सैटेलाइट बेस्ड सिस्टम है जो अलर्ट करेगा गवर्नमेंट को, कंपनीज को, ऑपरेटर्स को लार्ज मीथेन सोर्सेज के बारे में। बिल्कुल ये क्या करेगा, वो करेगा, अलर्ट करेगा। बोल रहे हैं इसको डब्ल्यू एम ओ इम्प्लीमेंट कर रहा है, तो याद रखना इसको इम्प्लीमेंट कर रही है एक तो इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी और एक यू एन ई पी होस्ट कर रहा है climate and clean air coalition, climate and clean air coalition को वो इसको मेनली क्या करें, इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। तो ये वर्ल्ड मीटरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन उसको इम्प्लीमेंट नहीं कर रहा है, तो सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग होगी, फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है, तो हमारा आंसर क्या आ गया, ए, ठीक है। ये किसका प्रोग्राम है, इन यू एन ई पी का है, यू एन ई पी।
का है, मतलब इंटरनेशनल मीथेन एमिशन ऑब्जर्वेटरी उसने बनाई थी टू थाउजेंड कॉप ट्वेंटी सेवन में, ठीक है। और क्या मीथेन को वो करने के कोई मतलब है, कोई और है जो मतलब मीथेन को कम करने की बात कर रही है? बिल्कुल और भी है, एक है, एक है international methane emission observatory. International methane emission observatory ये किसने बनाई है? यूएनईपी के clean sorry clean and clean climate and clean air coalition ने। Climate and clean air UNEP के इस प्रोग्राम के अंडर मिनरल मीथेन इनिशिएटिव एक चल रहा है, मिनरल मीथेन इनिशिएटिव चल रहा है, उसके अंडर ये मेनली बनाई गई है, ठीक है, ताकि मीथेन के एमिशन को कम किया जा सके ऑयल एंड गैस सेक्टर से। फोर्टी फाइव परसेंट दो हज़ार पच्चीस तक हमें फोर्टी फाइव परसेंट करना है कम, और टू थाउजेंड थर्टी तक हमें सिक्सटी से लेकर सेवेंटी फाइव परसेंट तक कम करना है मीथेन के एमिशन को ऑयल और गैस सेक्टर से, ऑयल और गैस सेक्टर से, ठीक है। तो ये I M international methane emission observatory है, मेनली गैस सेक्टर से मीथेन के एमिशन को कम करने की बात की गई है I M E O ने, ठीक है। ये वर्ल्ड मीटरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन कब बनी थी? नाइनटीन फिफ्टी में बनी थी। ये यूएन की स्पेशलाइज एजेंसी है मीटरोलॉजी पे, और इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जेनेवा में है, ठीक है। इसके हेडक्वार्टर हमारे कहाँ पे है? जेनेवा में है। तो हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर जाता है कंप्लीट। आ जाते हैं किस पे? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव पे। हमें बताना है वाइल्ड लाइफ के बारे में। Territory is wider geographical area in comparison to home range, और territory of animal can be marked out using M. तो याद रखना होम रेंज ज़्यादा मतलब बड़ी टेरिटरी है एज़ कंपेयर टू टेरिटरी के, ठीक है। तो होम रेंज ज़्यादा बड़ी टेरिटरी है, तो ये स्टेटमेंट जो है वो हमारी हो जाती है रॉन्ग। सेकंड है जो टेरिटरी है वो बिल्कुल मूवमेंट, साउंड, स्मेल इन चीज़ों से पहचानी जा सकती है, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। तो सेकंड स्टेटमेंट सही है, फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है। और होम रेंज को कोई एक्टिवली डिफेंड नहीं करता, लेकिन टेरिटरी को मेनली डिफेंड किया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव आंसर हो गया बी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स पे। हमें बताना है बायोमैग्निफिकेशन में जो पोल्यूटेंट होता है उसमें कैसी, देखो बायोमैग्निफिकेशन का मतलब होता है कोई एक टॉक्सिक सब्सटेंस, कोई एक टॉक्सिक सब्सटेंस जो लोअर ट्रॉपिक लेवल पे होता है, जब कोई लोअर ट्रॉपिक लेवल पे कोई ऑर्गेनिज्म खाता है तो हायर ट्रॉपिक लेवल पे उसकी जो कंसंट्रेशन है वो इंक्रीज होती रहती है, उसको बोलते हैं बायोमैग्निफिकेशन। मतलब बायोलॉजिकल ऑर्गेनिज्म के अंदर जो टॉक्सिक सब्सटेंस है उसकी जो क्वांटिटी है वो जब बढ़ती जाए, ठीक है, बढ़ती जाए, मतलब वो मतलब मान लो कि पहले फिशेज़ ने खाया, मतलब मान लो कि पहले जू प्लैंकटन ने कोई हार्मफुल सब्सटेंस खा लिया, उसके बाद वो फिशेज़ ने खाया तो उसमें कंसंट्रेशन बढ़ गई, फिर वो स्मॉल फिशेज़ ने खाया, फिर लार्ज फिशेज़ ने खाया, फिर मतलब ऐसे खाया, तो उसमें बढ़ता जाना उसकी कंसंट्रेशन, उसको बोलते हैं बायोमैग्निफिकेशन। तो उनके क्या क्या फीचर्स होने चाहिए, तो देखो आ, सारे पढ़ लो, ठीक है, आप खुद सोचना। देखो अगर वो वाटर में सोल्यूबल होगा, अगर वो वाटर में सोल्यूबल होगा तो एक्सक्रीट कर देंगे ऑर्गेनिज्म, तो वो बॉडी में स्टोर होगा ही नहीं, तो वाटर में सोल्यूबल ऐसा सब्सटेंस नहीं होना चाहिए, ऐसा पोल्यूटेंट नहीं होना चाहिए। तो फोर्थ स्टेटमेंट तो हमारी रॉन्ग है, ठीक है, और फोर्थ स्टेटमेंट लगते ही डायरेक्ट हमारा आंसर आ गया। वन मतलब बायोलॉजिकल हाफ लाइफ लॉन्ग होनी चाहिए, मोबाइल होना चाहिए और फैट्स में सोल्यूबल होना चाहिए और बायोलॉजिकली एक्टिव होना चाहिए, ना कि नॉन एक्टिव। बायोलॉजिकली इनएक्टिव होगा तो क्या होगा, ठीक है, तो बायोलॉजिकल एक्टिव होना चाहिए। तो ऐसा कौन सा एग्जाम्पल है, डीडीटी का आपने एग्जाम्पल सुना होगा, ये ऐसा ही सब्सटेंस है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 26 आंसर हो गया सी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 27 पे। बोल रहे हैं while the earth is looking at sixth mass extinction, जो कि एंथ्रोपोजेनिक होगा, जो लास्ट 5 के हैं वो नेचुरल कॉजेज से हुए हैं, तो हमें बताना उनके बारे में। बोल रहे हैं जो पहला है वो एस्ट्रॉइड इम्पैक्ट से हुआ, तो याद, याद बहुत गलत स्टेटमेंट दे रखी है, क्योंकि जो पहला हुआ था ना वो हुआ था किससे, पानी का लेवल ओशंस में लगभग 100 मीटर कम हो गया था और मतलब वाटर की आइस बन गई थी, ऑक्सीजन की डेफिशिएंसी से हुआ था मेनली, एस्ट्रॉइड के अटैक से पहला नहीं हुआ था। तो फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है, इसका मतलब सेकंड एंड थर्ड सही है, ठीक है। इसका मतलब देखो सेकंड एंड थर्ड सही है। सेकंड जो हुआ ना वो लेट डेवोनियन में हुआ, सेकंड कौन सा हुआ, लेट डेवोनियन में हुआ, और वो मेनली किसके कारण हुआ, क्लाइमेट चेंज के कारण हुआ, ठीक है। जो थर्ड हुआ, थर्ड जो एक्सटेंशन मतलब एक्सटिंक्शन हुआ वो हुआ पर्मियन ट्रियासिक पीरियड में, ठीक है। इसमें मेनली किसके कारण, ग्लोबल वार्मिंग के कारण ही हुआ, वोल्केनो बहुत ज़्यादा इरप्ट हो गए, ग्लोबल वार्मिंग होगी जिसके कारण मेनली ये वो हुआ, एक्सटिंक्शन हुआ। फिर हमारा फोर्थ हुआ, ये वाला फोर्थ है, ट्रियासिक जुरासिक फोर्थ है, इसमें मेनली वोल्केनो आउटबर्स्ट हो गए जिसके कारण ये मेनली हुआ ट्रियासिक वाला। फिर हमारा फिफ्थ हुआ, ये फिफ्थ मास एक्सटिंक्शन जिसको क्रिटेशियस भी बोलते हैं, ये मेनली एस्ट्रॉयड के अटैक के कारण हुआ है, ठीक है। ये मेनली किसके कारण हुआ है, एस्ट्रॉयड अटैक के कारण हुआ है, ठीक है, एस्ट्रॉयड अटैक के कारण हुआ है, ठीक है। तो और सिक्स मास एक्सटेंशन तो भी क्या होगा, एंथ्रोपोजेनिक होगा। तो क्वेश्चन नंबर 27 हमारा आंसर हो गया सी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 28 पे, हमें बताना है यूएनईपी के बारे में, बहुत देर से बात चल रही है यूएनईपी की। देखो देख लेते हैं भाई यूएनईपी के बारे में भी। सबसे पहले है कि, अ, UN conference on human environment in 1972, बिल्कुल, अ, अ, ये स्टॉकहोम में हुई थी, वहाँ पे ये हुई थी, ठीक है। तो ये, अ, UN conference on human environment 1972 में हुई, वहाँ पे ये यूएनईपी बनी थी, बिल्कुल। अ, इसके हेडक्वार्टर जो है वो नैरोबी केन्या में, बिल्कुल इसके हेडक्वार्टर भी वहाँ पे। तो दोनों ही स्टेटमेंट इसके बारे में हमारी करेक्ट है, ठीक है। बहुत सारी ये रिपोर्ट भी निकालती है, बहुत सारी ये रिपोर्ट भी निकालती है, आपको पता भी होगा, बहुत सारी जो यूएनईपी है वो रिपोर्ट भी निकालती है जो काफ़ी ज़्यादा फेमस है। एक तो है एमिशन गैप रिपोर्ट, ठीक है, एक है ग्लोबल इन्वायरमेंटल आउटलुक, एक है फ्रंटियर्स रिपोर्ट, एक है invest into healthy planet, invest into healthy planet, एक है हमारी, अ, अडप्टेशन गैप रिपोर्ट, एक है एमिशन गैप रिपोर्ट। ये सारी रिपोर्ट्स कौन निकालता है, मेनली यूएनईपी निकालती है, ठीक है। ये सारी रिपोर्ट्स फेमस हैं यूएनईपी की, जो कई बार पूछ ली जाती हैं। फिर एक है यूना-, यूनाइटेड नेशंस इन्वायरमेंटल असेंबली, ठीक है, UN United Nation Environment Assembly, ये क्या है याद रखना, ये यूएनईपी की गवर्निंग बॉडी है, हाईएस्ट लेवल की बॉडी है, जो मेनली साल में दो बार, मतलब सॉरी दो साल में एक बार मिलती है। कब क्रिएट की गई थी, 2012 में इसको क्रिएट किया गया था रियो प्लस ट्वेंटी कॉन्फ्रेंस में, ठीक है। यूएनईपी के कुछ फेमस कैंपेन्स, कैंपेन्स हैं जो मेनली यूएनईपी चलाता है। कौन सी, किस टाइप की कैंपेन चलाता है, जैसे कि अर्थ आवर, आपने नाम सुना होगा, अर्थ आवर, अर्थ आवर ये कौन चलाता है? ये यूएनईपी चलाता है। बिलियन ट्री कैंपेन, कौन सी? बिलियन ट्री कैंपेन, ये कौन चलाता है? ये भी यूएनईपी की कैंपेन है। Faith for earth, faith for earth ये भी किसकी है? यूएनईपी की है। Pen for the planet, pen for the planet ये भी किसकी है? इसी की है। Seal the deal, seal the deal ये भी किसकी है? यूएनईपी की है। तो ये सारी किसकी हैं? कैंपेन्स यूएनईपी की हैं। तो क्वेश्चन नंबर 28 हमारा आंसर हो गया सी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 29 पे। हमें बताना है पिग आयरन के बारे में, देख लेते हैं भाई पिग आयरन के बारे में। बोल रहे हैं कि इलेमेनाइट को स्मेल्ट किया जाता है, बिल्कुल इलेमेनाइट को स्मेल्ट किया जाता है। बोल रहे हैं कि इसका जो लो कार्बन कंटेंट है वो इसको ब्रिटल और नॉन यूजफुल बनाता है, तो याद रखना इसका हाई कार्बन कंटेंट बनाता है इसको ब्रिटल। कौन सा बनाता है? हाई कार्बन कंटेंट इसको ब्रिटल बनाता है। तो सेकंड स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग हो गई, सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग हो गई, फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है, तो आंसर क्या आ गया? ए। चाइना जो है इसका लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, तो याद रखना चाइना इसका लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है। ये मैंने बता दिया, ब्लास्ट फर्नेस में इसको मेनली बनाया जाता है वो करके, ठीक है। लार्ज चाइना इसका लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है। इसका बिगेस्ट एक्सपोर्टर कौन है? ये तो प्रोड्यूसर होगा, इसका एक्सपोर्टर कौन है? रशिया इसका सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है। कौन है इसका एक्सपोर्टर अगर की बात करें तो रशिया इसका सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है। इंडिया भी पिग आयरन का नेट मतलब टोटल नेट एक्सपोर्टर ही है, ठीक है। इंडिया भी पिग आयरन का क्या नेट एक्सपोर्टर है। और इंडिया में जो पिग आयरन का प्रोडक्शन होता है वो मेनली 94% कौन सा सेक्टर करता है? पब्लिक सेक्टर की प्राइवेट सेक्टर? याद रखना private sector mainly pig iron को प्रोड्यूस करता है, ठीक है। एक आपने एक और आयरन का नाम सुना होगा जिसका नाम है स्पंज आयरन। किसका नाम है? स्पंज आयरन, नाम सुना है? स्पंज आयरन। देखो स्पंज आयरन जो होता है ना वो इंडिया का वर्ल्ड लार्जेस्ट, मतलब इंडिया उसका वर्ल्ड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर था 2018 में। ये एक मेटालिक प्रोड्यूस है जो मेनली आयरन ओर के डायरेक्ट रिडक्शन से मतलब होता है। मतलब आयरन ओर का जब हम सॉलिड स्टेट में डायरेक्ट रिडक्शन कर देते हैं मेटलर्जी मेटलाइजेशन के थ्रू, मतलब मेनली केवल उसमें से ऑक्सीजन हटा के, तो उसी को बोलते हैं स्पंज आयरन। मतलब सॉलिड आयरन को मेटलाइजेशन प्रोसेस के थ्रू जाके उसको मतलब डायरेक्ट उसमें कन्वर्ट कर देना सॉलिड स्टेट में, उसको बोलते हैं स्पंज आयरन, ठीक है। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 29, आंसर हो गया ए। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सो थर्टी पे। हमें बताना है एक्वेटिक इकोसिस्टम के बारे में क्या चीज़ सही नहीं है, हमें बतानी है गलत स्टेटमेंट भाई साहब, ठीक है। तो अब देखो पहले सारी पढ़ लो, गलत स्टेटमेंट के लिए क्या होता है ना, पहले सारी पढ़ लो, आपको कुछ ना कुछ तो आ ही जाएगा। सबसे पहले ए फोटिक जोन, ए फोटिक जोन में फोटोसिंथेटिक एक्टिविटी तो नहीं होगी, वहाँ पे कौन सी रेस्पिरेशन एक्टिविटी होती है, बिल्कुल। लिटोरल जोन वार्मेस्ट जोन होता है क्योंकि ये यहाँ पे होता है, फिर लिम्नेटिक जोन होता है और ये लिटोरल जोन होता है। लिटोरल जोन क्या होता है, सबसे पास में होता है, तो बिल्कुल ये क्या होता है, वार्मेस्ट जोन होता है, ये भी स्टेटमेंट सही है। नेक्टॉन स्मॉल ऑर्गेनिज्म होते हैं जो एयर वाटर इंटरफेस पे रहते हैं, तो याद रखना एयर वाटर इंटरफेस पे नहीं रहते हैं, एयर वाटर इंटरफेस पे इंटरफेस पे न्यू स्टोन्स रहते हैं। एक आपने नाम सुना होगा न्यू स्टोन्स, ये रहते हैं मेनली एयर वाटर इंटरफेस पे। नेक्टॉन्स नहीं रहते, जो नेक्टॉन्स होते हैं ना वो तो स्विमर्स होते हैं, वो क्या होते हैं, स्विमर्स होते हैं, वो नहीं रहते हैं। तो थर्ड स्टेटमेंट रॉन्ग हो गई हमारी। फोर्थ है limnetic zone is dominated by both phytoplankton zooplankton. बिल्कुल बिल्कुल लिम्नेटिक जोन में मेनली फाइटोप्लैंक्टन भी होते हैं और जू प्लैंक्टन भी होते हैं, ठीक है। और तो आपने लेक के जोन्स के बारे में सुना होगा, लिम्नेटिक जोन हो गया, सॉरी लिटोरल जोन हो गया, ये लिम्नेटिक जोन हो गया, उसके बाद ये प्रोफंडल जोन हो गया, उसके बाद ये कौन सा हो गया, बेंथिक जोन हो गया, ठीक है। तो यही है क्वेश्चन नंबर थर्टी, आंसर हो गया सी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन पे, मालाबार एक्सरसाइज के बारे में बताया। मैंने बताया मालाबार एक्सरसाइज किस किन किन कंट्रीज़ के बीच में होती है, क्वाड कंट्रीज़ के बीच में होती है। क्वाड में कौन कौन से आते हैं, इंडिया, जापान, यूएसए और ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। यूएसए और ऑस्ट्रेलिया, तो ये इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, यूएसए, यूके नहीं है इसमें, तो फोर्थ है नहीं, वन टू एंड थ्री है, तो आंसर क्या आ गया बी। अब इसमें करना क्या है, मेरे को तो यही समझ में नहीं आता। यूएसए के तो साथ हमारी और भी एक्सरसाइज होती है जिसको बोलते हैं युद्ध अभ्यास, और एक होती है वज्र प्रहार, एक होती है युद्ध अभ्यास, एक होती है वज्र प्रहार, एक होती है जापान के साथ क्या हमारी और कोई एक्सरसाइज होती है, यस जापान के साथ होती है धर्मा गार्डियन, आपने सुना होगा मिलिट्री एक्सरसाइज होती है धर्मा गार्डियन। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन आंसर हो गया बी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू पे, टुंड्रा बायोम फेमस है, बोल रहे हैं यहाँ पे जो मैमल्स हैं उनका बॉडी साइज लार्ज होता है और स्मॉल टेल्स एंड ईयर्स होते हैं, ये स्टेटमेंट सही है। सेकंड है यहाँ पे सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर से ज़्यादा बारिश होती, तो यहाँ पे ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर से भी कम बारिश होती, ठीक है, याद रखना है बारिश नहीं होती ज़्यादा। थर्ड है ये लोअर लैटिट्यूड्स पे नहीं पाया जाता। ये लो देखो याद रखना, दो टाइप का टुंड्रा होता है, एक आर्कटिक टुंड्रा, एक अल्पाइन टुंड्रा। आर्कटिक टुंड्रा मतलब जो हाई लैटिट्यूड्स पे पाया जाता है, हाई लोकेशन या माउंटेन्स वगैरह पे पाया जाता है। अल्पाइन टुंड्रा मतलब जो लोअर लैटिट्यूड्स पे और वहाँ के जो हायर लैटिट्यूड्स हैं, लोअर लैटिट्यूड्स पे और हाई एल्टीट्यूड पे पाया जाता है मेनली अल्पाइन टुंड्रा। तो ऐसा नहीं है कि केवल और केवल लो, लोअर में नहीं पाया जाता, लोअर में भी पाया जाता है। तो इसका आंसर हमारा डायरेक्ट क्या हो गया, ए, ठीक है। और इसको यहाँ पे कौन सी सॉइल होती है, परमाफ्रॉस्ट सॉइल होती है। इसको ट्रीलेस पोलर डेजर्ट भी बोलते हैं। इसको और क्या बोलते हैं, ट्रीलेस पोलर डेजर्ट भी इसको बोलते हैं, ठीक है। एनिमल्स के यहाँ पे लॉन्ग लाइफ होती है, थिक क्यूटिकल होता है उनकी स्किन के नीचे, काफ़ी ज़्यादा बाल होते हैं कोल्ड से प्रोटेक्शन के लिए। कुछ एक्सट्रीमिटीज एलेंस रूल्स हमने पढ़ा होगा वो यहाँ पे अप्लाई होता है, ठीक है। तो यही है मेन टुंड्रा बायोम, ठीक है। देखो इस टाइप का होता है टुंड्रा बायोम, ठीक है, इस टाइप का होता है थोड़ा थोड़ा सा, ठीक है, ठीक है। तो हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी टू हो जाता है कंप्लीट। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री पे। हमें बताना है रामसार कन्वेंशन के बारे में। किसके बारे में, रामसार कन्वेंशन और वेटलैंड के बारे में, कि कौन सा क्राइटेरिया है जो जिसके थ्रू ये डेजिग्नेट होता है कि ये कोई रामसार साइट है कि नहीं है, ठीक है। सबसे पहले बोल रहे हैं कि a wetland should support vulnerable, endangered और क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पीसीज और थ्रेटेंड इकोलॉजिकल कम्युनिटीज़। बिल्कुल वहाँ पे क्या होनी चाहिए, ये सपोर्ट होनी चाहिए। वहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड या उससे ज़्यादा, अ, रेगुलरली सपोर्ट होना चाहिए इतने वाटर बर्ड्स का, ये भी स्टेटमेंट सही है। थर्ड है, इस यहाँ पे रेगुलरली सपोर्ट होना चाहिए at least ten percent individuals in a population of one species. एक स्पीसीज के जो देखो याद रखना, एक स्पीसीज के अप्रोक्स वन परसेंट होने चाहिए, एक स्पीसीज के अप्रोक्स कितने होने चाहिए, वन परसेंट इंडिविजुअल्स होने चाहिए। तो थर्ड स्टेटमेंट रॉन्ग है, first and second statement correct है, तो आंसर क्या आ गया बी। ठीक है, बहुत सारे क्राइटेरिया रामसार जो, अ, कन्वेंशन हुआ था नाइनटीन सेवेंटी वन में हुआ था, ईरान में हुआ था, इसलिए नाम इसका है, अ, रामसार कन्वेंशन। मेनली क्या होना चाहिए रामसार साइट्स का मेन है कि वहाँ पे वेटलैंड्स को प्रमोट करने के लिए। ठीक है, ये फोर्स में कब आया था, नाइनटीन सेवेंटी फाइव में आया था। कब आया था, नाइनटीन, नाइनटीन सेवेंटी वन में साइन हुआ था, नाइनटीन सेवेंटी फाइव में फोर्स में आया था। अ, इसके सेक्रेटरीट कहाँ पे है याद रखना, ग्लैंड स्विट्जरलैंड में है। कहाँ पे है इसके सेक्रेटरीट, ग्लैंड स्विट्जरलैंड में इसके, अ, वो है, क्या बोलते हैं इसको, सेक्रेटरीट है इसका। ठीक है, इसके अलावा इसके अंडर एक और चीज़ आती है मॉन्ट्रियक्स रिकॉर्ड। आपने नाम सुना होगा मॉन्ट्रियक्स रिकॉर्ड का। मॉन्ट्रियक्स रिकॉर्ड क्या है, मॉन्ट्रियक्स रिकॉर्ड ऐसा होता है जहाँ पे प्रायोरिटी कंजर्वेशन चाहिए, जहाँ पे नेशनल और इंटरनेशनल लेवल का, अ, मतलब अटेंशन चाहिए उसको प्रमोट करने के लिए। ठीक है, इंडिया की कोई साइट्स हैं इसके अंडर, बिल्कुल इंडिया की दो साइट्स हैं मॉन्ट्रियक्स रिकॉर्ड के अंडर, एक तो है लोकटक लेक, एक है कियोलेडो नेशनल पार्क। कियोलेडो जो नेशनल पार्क है वो राजस्थान में है और लोकटक लेक है वो मणिपुर में है। करंटली, अ, इंडिया में रामसार साइट्स कितनी है, करंटली इंडिया में जो रामसार साइट्स हैं वो सेवेंटी फाइव हैं। कितनी है, सेवेंटी फाइव है। अभी मैंने बताया था कि कुछ नई नई साइट्स कुछ ऐड हुई हैं, जिसमें से अभी जो तमिलनाडु है वो लार्जेस्ट साइट्स बन गई हैं, और मतलब रामसर साइट्स जो सबसे लार्जेस्ट है वो तमिलनाडु में हो गई हैं, और यूपी में जो है वो सेकंड लार्जेस्ट हो गई हैं। यूपी में टेन हो गई हैं, पहले यूपी लार्जेस्ट था, अब तमिलनाडु लार्जेस्ट हो गया है, जिसमें फोर्टीन रामसर साइट्स हैं। ठीक है, हम्म, एक सेकेंड यार। तो गाइज हमारा थर्टी थ्री का आंसर बी हो जाता है। मैं आपको कुछ दिखाने जा रही थी लेकिन कुछ नेट नहीं चल रहा है, सबसे बड़ी बात तो ये है, मैं आपको दिखा ही नहीं सकती हूँ अभी। ठीक है, अब पता नहीं जब मैं पढ़ाने लगती हूँ तो नेट पता नहीं कहाँ चला जाता है, अब बंद ही हो जाता है। ठीक है, तो, अ, अभी जब भी कोई नेक्स्ट लेक्चर होगा, अभी तो काफ़ी सारे लेक्चर्स हैं तो मैं आपको दिखा दूँगी अच्छे से जो मेरे को दिखाना है। ठीक है, तो आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर पे, हमें नाइट्रोजन साइकिल के बारे में, यार नेट नहीं चल रहा, चलो कोई बात नहीं, नाइट्रोजन साइकिल के बारे में बताना है। सबसे पहले nitrogen in the atmosphere must be converted into ammonia और nitrate before it is used as nutrient by plants और एनिमल्स। ठीक है, नाइट्रोजन जो है एटमॉस्फेयर में वो अमोनिया में कन्वर्ट होनी चाहिए जब, जब प्लांट और एनिमल्स उसको यूज़ करें उससे पहले, तो बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, होनी चाहिए। सेकंड है डीनाइट्रिफिकेशन ऐसी प्रोसेस है जिसमें नाइट्रोजन जो है, अ, सोइल को छोड़ देती है एंड, अ, एटमॉस्फेयर में रिलीज हो जाती है एज नाइट्रोज नाइट्रस ऑक्साइड गैस। बिल्कुल दोनों ही स्टेटमेंट सही है, तो आंसर हमारा क्या हो गया, सी। ठीक है, जब भी अभी मतलब कोई भी साइकिल की बात आएगी तभी मैं इसको क्वेश्चन को करवाऊंगी। ठीक है, आप ध्यान रखना, इस क्वेश्चन को मैं तब करवाऊंगी, ध्यान रखना इसको। ठीक है, तभी मैं इसको दिखाऊंगी।
आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 35 पे। आंसर, अ, देखो रिसैट सैटेलाइट सीरीज के बारे में। It is series of Indian radar imaging, uh, reconnaissance satellite build by ISRO. बोल रहे हैं कि इसरो ने इस, इनको बिल्ड किया है, ठीक है, इसरो ने इनको बिल्ड किया है। ये रिकॉग्निसेंस सैटेलाइट है, तो बिल्कुल ये सीरीज है रिकॉग्निसेंस सैटेलाइट की जो इसरो ने बनाई है। बोल रहे हैं कि राइसैट 2 जो है इंडिया का पहला indigenous all weather radar imaging satellite है। तो इंडिया का पहला इंडिजिनस सैटेलाइट कौन सा है? राइसैट 1। कौन सा है? राइसैट 1। राइसैट 2 नहीं है, तो राइसैट 1 है पहला इंडिजिनस। तो फर्स्ट सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग होगी, फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है, तो हमारा आंसर क्या आ गया? ए। ठीक है, ये इसरो की कैपेबिलिटी बढ़ाएगा डिजास्टर मैनेजमेंट अप्लायंसेस में। तो क्वेश्चन नंबर 35 आंसर हो गया ए। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 36 पे, पीटलैंड्स के बारे में बताना है। बोल रहे हैं कि ये largest natural terrestrial carbon store हैं, तो पीटलैंड्स, अ, आपने पता सुना होगा, बिल्कुल है। सेकंड है peatlands year round water log condition increases the process of plant decomposition. याद रखना है पीटलैंड्स में क्या होता है, ईयर लॉग वाटर वहाँ पे, अ, पड़ा रहता है, जिससे प्रोसेस ऑफ डिकम्पोजिशन क्या हो जाती है, स्लो हो जाती है, वहाँ पे डिकम्पोजिशन नहीं होती, इसलिए पीट ऑर्गेनिक मैटर वहाँ पे मिलता है। तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाती है। थर्ड है, अ, सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग होती है तो डायरेक्ट हमारा आंसर ये आ जाता है C. They are the most common across the boreal and sub Arctic zone में ये मतलब सबसे ज़्यादा कॉमन है, तो थर्ड स्टेटमेंट हमारी करेक्ट है। तो आंसर हमारा क्या हो गया, सी। ठीक है, आंसर हमारा क्या हो गया, सी। ये समझ में आया क्या मैं बता रही हूँ? पीट में भी आपने सुने होंगे अलग अलग टाइप के पीट्स होते हैं, बॉक्स, ठीक है, पेंस, स्वैम्प, मायर्स, ये सारे क्या हैं, ये टाइप के पीट्स हैं जो मेनली पाए जाते हैं। ठीक है, bogs mainly fresh water wetlands हैं, मतलब जो सॉफ्ट स्पॉन्जी ग्राउंड जहाँ पे पाया जाता है, और डिकेड प्लांट मतलब, अ, डिकेड जो प्लांट मैटर वहाँ पे पाया जाता है। हम्म, हम्म, ठीक है, और, अ, पीटलैंड को, अ, अ, कंजर्व करने के लिए क्या कोई ऐसा ग्लोबल इनिशिएटिव चला रहा है, चलाया जा रहा है? बिल्कुल, global peatland initiative, global peatland initiative चलाया जा रहा है, जिसमें मेनली पीटलैंड्स को कंजर्व करना है। और ये इसको हेड कौन कर रहा है? यूएन एनवायरनमेंट। कौन इसको हेड कर रहा है? यूएन एनवायरनमेंट इसको हेड कर रहा है पीटलैंड को सेव करने के लिए। तो क्वेश्चन नंबर 36 हमारा आंसर हो जाता है सी। आ जाता है क्वेश्चन नंबर 37 पे। आ, ऐसे नेशनल पार्क बताने हैं जहाँ पे हमें स्नो लेपर्ड्स मिल सकता है। मैंने आपको बताया था स्नो लेपर्ड्स कहाँ पे मिल सकते हैं। स्नो लेपर्ड्स आपको मिल सकते हैं नॉर्दर्न हिमालयाज वाले स्टेट्स में, जैसे कि जम्मू कश्मीर हो गया, हिमाचल हो गया, उत्तराखंड हो गया। उसके अलावा अगर इधर करें नो, नो, ईस्टर्न हिमालयाज में तो यहाँ पे सिक्किम और अरुणाचल दो ही जगह पाए जाते हैं, सिक्किम और अरुणाचल दो ही जगह पाए जाते हैं। तो बोले कि माउंट मणिपुर नेशनल पार्क, जो देखो माउंट मणिपुर जो ये आपका नेशनल पार्क है ना, ये कहाँ पे है, ये पता है आपको कहाँ पे है? ये जो mount Manipur national, mount Manipur national park है, ये है हमारा अंडमान एंड निकोबार में। माउंट हैरियट का नाम बदल के माउंट मणिपुर किया गया था।
ये कहाँ पे है? अंडमान एंड निकोबार में, तो वहाँ पे तो स्नो लेपर्ड वैसे ही नहीं पाए जाते। सैडल पीक नेशनल पार्क कहाँ पे है? ये भी अंडमान एंड निकोबार में है, मतलब नॉर्दर्न नॉर्दर्न अंडमान में पाया जाता है, तो यहाँ पे भी नहीं हो सकते snow leopard. Pin valley national park, ये आपको पता होगा, पिन वैली नेशनल पार्क हिमाचल में है तो वहाँ पे होगा ही। हेमिस नेशनल पार्क, ये भी आपको पता है कि जम्मू एंड कश्मीर में हेमिस नेशनल पार्क, वहाँ पे भी होगा। तो थर्ड एंड फोर्थ में मिलेंगे, फर्स्ट एंड सेकंड में नहीं मिलेंगे। क्यों नहीं मिलेंगे मैंने आपको बता दिया, ये जगह कहाँ पे है इसलिए वहाँ पे नहीं मिलेंगे, ठीक है। और इसके अलावा बात करूँ मैं, इनका आईयूसीएन स्टेटस क्या है, स्नो लेपर्ड का आईयूसीएन स्टेटस क्या है, वल्नरेबल कैटेगरी में आते हैं। किसमें आते हैं? वल्नरेबल कैटेगरी में आते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में इनकी स्टेटस क्या है, शेड्यूल वन में ही आते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन आंसर हो गया सी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी एट पे, हमें बताना है which of the following environmental movements in chronological, देखो ईयर बताने हैं कब कब। देखो सेव साइलेंट वैली मूवमेंट जो था ये हुआ था नाइनटीन सेवेंटी थ्री में, जो ये नर्मदा बचाओ आंदोलन हुआ था नाइनटीन एटी फाइव में, और अप्पिको मूवमेंट हुआ था नाइनटीन एटी थ्री में। अप्पिको मूवमेंट का हुआ था कर्नाटका में। तो ये ऐसे हैं, तो इनकी सीक्वेंस क्या होगी, ये होगी, ठीक है। आ जाते हैं थर्टी नाइन पे, हमें बताना है इन्वायरमेंट और हैबिटेट के बारे में। बोल रहे हैं कि जितने भी हैबिटेट है, देखो ये, ठीक है, मान लो ये वाला इन्वायरमेंट और ये हैबिटेट है। अब देखो जितने भी हैबिटेट हैं वो इन्वायरमेंट हैं, लेकिन ऑल इन्वायरमेंट हैबिटेट नहीं है। क्या ये समझ में आ रहा है? बिल्कुल ये समझ में आ रहा होगा आपको, ठीक है। नहीं आ रहा होगा तो मैं आपका कुछ नहीं कर सकती इसमें, ठीक है। सेकंड है there are no natural habitat on earth that is inhabited only by single species. बिल्कुल कोई ऐसा हैबिटेट नहीं है जहाँ पे एक, एक ही स्पीसीज रहती है, कोई एक स्पीसीज सस्टेन ही नहीं कर सकती ज़्यादा टाइम तक। थर्ड है environmental, environment governs the property of habitat. बिल्कुल इन्वायरमेंट से पता चलता है कि उस हैबिटेट की प्रॉपर्टीज़ क्या। तीनों ही स्टेटमेंट सही है, तो आंसर हमारा क्या आ गया डी। अब इसमें क्या बताऊँ मैं इससे ज़्यादा। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी पे, सेंट्रल एशियन फ्लाईवे के बारे में बात करनी है। सबसे पहले central Asian flyway one of the flyways है जो mainly convention on migratory species ने मतलब आइडेंटिफाई कर रखा है। तो बिल्कुल ये, ये जो है नो फ्लाईवेज के अंडर आता है, मतलब नो फ्लाईवेज है उनमें से एक सेंट्रल एशियन फ्लाईवे है जो mainly convention on migratory species ने वो कर रखा है, क्या कर रखा है मतलब आइडेंटिफाई कर रखा है। Central Asian flyway migration route includes the steppes and cold desert of central Eurasia. ये बिल्कुल ये दोनों भी होते हैं, तो दोनों ही स्टेटमेंट सही है इसकी। अब मैं एक बात बताऊं आपको, लगभग इसमें तीस कंट्री आती हैं इंक्लूडिंग इंडिया, मतलब सेंट्रल एशियन फ्लाईवे में लग सेंट्रल एशियन फ्लाईवे में लगभग तीस कंट्रीज आती हैं जिसमें इंडिया भी एक पार्ट है। अब आपने कन्वेंशन ऑन माइग्रेटरी स्पीसीज सुना होगा, इसका दूसरा नाम क्या है? बोन कन्वेंशन। इसका दूसरा नाम क्या है? बोन कन्वेंशन। कब आ, आया था ये? नाइनटीन सेवेंटी नाइन में आया था। कब आया था? नाइनटीन सेवेंटी नाइन में आया था। फोर्स में कब आया था? नाइनटीन एटी थ्री में फोर्स में आया था, ठीक है। नाइनटीन सेवेंटी नाइन में आया था, फोर्स में नाइनटीन एटी थ्री में आया था। इसके मतलब हेडक्वार्टर या सेक्रेटरीट कहाँ पे है? बोन जर्मनी में, इसलिए इसको बोन कन्वेंशन भी कहा जाता है। बोन इंटर गवर्नमेंटल ट्रीटी यूएनईपी के अंडर, किसके अंडर बने हैं? यूएनईपी के अंडर बने हैं।
इंटर गवर्नमेंटल ट्रीटी है। इसकी पार्टीज लगभग कितनी है, 133 नेशंस इसके पार्ट हैं। क्या इंडिया इसका पार्ट है कन्वेंशन ऑन माइग्रेटरी स्पीसीज का? बिल्कुल इंडिया भी इसका पार्ट है। अ, अ, क्या कभी इंडिया में इसकी मीटिंग हुई है? यस, कोप थर्टीन हुई थी, कोप थर्टीन हुई थी गांधीनगर गुजरात में 2020 में, ठीक है, 2020 में ही कोप थर्टीन हुई थी इंडिया में, इंडिया इसका पार्ट है और यहाँ पे मीटिंग भी होती है, 2020 में ही लास्ट हुई है। इंडिया ने, अ, सी एम एस के साथ non legally binding M O U sign कर रखा है, non legally binding M O U sign कर सक, कर रखा है चार स्पीसीज़ के लिए। वो चार स्पीसीज़ कौन कौन सी हैं? वो चार स्पीसीज़ हैं, एक तो है साइबेरियन क्रेन, एक तो है साइबेरियन क्रेन, एक है मैरीन टर्टल, एक है ड्यूगोंग, एक तो है, एक है ड्यूगोंग और एक है रैप्टर्स, ठीक है। जो साइबेरियन क्रेन है इसको इंक्लूड किया गया था 1998 में, मैरीन टर्टल को इंक्लूड किया गया है 2007 में, ये भी ईयर पूछ सकते हैं। ड्यूगोंग को इंक्लूड किया गया है 2008 में और रैप्टर्स को इंक्लूड किया गया है 2016 में। तो ये नो मतलब इंडिया ने non, non legally binding MOU sign कर रखा है सीएमएस के साथ, ता, अ, किन चार स्पीसीज़ के लिए? इन चार स्पीसीज़ के लिए, ठीक है। तो ये हो गया, हम्म, हम्म, ये हो गया, ठीक है। तो अब देख, सेंट्रल एशियन फ्लाईवे के अंडर बहुत सारी स्पीसीज माइग्रेट करती हैं, ठीक है। ये आपको पता है कि बहुत सारी स्पीसीज सेंट्रल एशियन फ्लाईवे के अंडर माइग्रेट करती हैं। उनमें से कुछ इंपॉर्टेंट स्पीसीज के नाम मैं आपको बता देती हूँ, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट स्पीसीज के नाम बताती हूँ। देखो जैसे कि, आ, आ, जैसे कि, उम, कुछ इंडेंजर्ड स्पीसीज के नाम देखो आप। इंडेंजर्ड स्पीसीज एक है ग्रेट एडजिस्टेंट, ग्रेटर एडजुटेंट, ठीक है, ग्रेटर एडजुटेंट एक इंडेंजर्ड स्पीसीज, ये फेमस, जो फेमस स्पीसीज है उनके नाम बता रही हूँ। कुछ क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पीसीज है जो मेनली, माइग्रेट करती हैं। एक तो है northern bald ibis, northern bald ibis, एक है वाइट बेलिड हेरोन, एक है वाइट बेलिड हेरोन और एक है बेयर्स पोचार्ड, ठीक है, ये स्पीसीज हैं। इसके बाद कुछ ऐसे स्पीसीज जो नियर थ्रेटेंड है उसमें चार आती है। नियर थ्रेटेंड में चार आते हैं। नियर थ्रेटेंड कौन सी है? जैसे कि ब्लैक हेडेड आइबिस है एक तो, ठीक है, एक है लेसर फ्लेमिंगो, लेसर फ्लेमिंगो ये नियर थ्रेटेंड में आती है। एक है पिग्मी कॉर्मोरेंट, एक है पिग्मी कॉर्मोरेंट, ठीक है, एक है वाइट आइड गुल, एक है वाइट आइड गुल, ठीक है। ये सारी माइग्रेटेड स्पीसीज हैं, माइग्रेटरी स्पीसीज हैं। एक कुछ वल्नरेबल कैटेगरी में आती है। एक तो ब्लैक नेक्ड क्रेन, ये बहुत फेमस, देख मैं इसमें, इसमें से भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बताती हूँ। Black necked crane, lesser adjutant, adju क्या है, एडजुटेंट, ठीक है, वुड स्नाइप, वुड स्नाइप और एक लास्ट स्पीसीज है मार्क्स्ड फिनफुट, मास्क्ड फिनफुट। देखो अब इनमें से भी इंपॉर्टेंट स्पीसीज कौन कौन सी हैं, एक तो ये है बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, एक वाइट बेलिड हेरोन इंपॉर्टेंट है इसमें, और ये ये ठीक है, एक इसमें लेसर फ्लेमिंगो इंपॉर्टेंट है, और वाइट आइड गुल्ड फेमस है, और इसमें इसमें लेसर एडजस्टेंट फेमस है, ठीक है, और ब्लैक नेक्ड क्रेन फेमस है। ये अगर ये इतनी भी कर लेना आपने पाँच छः स्पीसीज तो ये तो भी आपका मतलब लगभग काम हो जाएगा, ठीक है। ये छः स्पीसीज सात स्पीसीज भी आप याद कर लो, ठीक है। तो ये कुछ कुछ इंपॉर्टेंट स्पीसीज हैं जो मैंने बता दी हैं। ये क्या है, माइग्रेटरी स्पीसीज हैं जो मेनली सेंट्रल एशियन फ्लाईवे के थ्रू मतलब माइग्रेट करती हैं, ठीक है। तो ये माइग्रेटरी स्पीसीज हैं। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन कंप्लीट। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन पे। हमें बताना सॉफ्ट लोन क्या होता है। सॉफ्ट लोन मतलब या तो कम इंटरेस्ट पे या बिल्कुल इंटरेस्ट ना लो, ऐसे लोन को बोलते हैं सॉफ्ट लोन। तो loan which it is a loan with no interest और below market rate of interest, उसको बोलते हैं सॉफ्ट लोन, जो इंडिया मेनली अपनी नेबरिंग कंट्रीज को देता है अपनी सॉफ्ट पावर को इंक्रीज करने के लिए। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन आंसर हो गया ए। अब आ जाते हैं नेक्स्ट पे, आ, कौन से ऐसे ऐसा रिवोल्ट था जिसमें खूनकाटी राइट्स ट्राइबल्स के जो थे छोटा नागपुर रीजन में वो उनको मिल गए थे और बैठ बेगारी जो है वो बैन हो गई थी, ऐसा कौन सा था? तो ये था बिरसा मुंडा रिबिलियन, उलगुलान रिवोल्ट, ठीक है। उलगुलान या ग्रेट टुमुल्ट रिवोल्ट था, लोकल अथॉरिटीज़ के अगेंस्ट था। इसमें मेनली छोटा नागपुर टेनेंसी एक्ट पास हुआ था, छोटा नागपुर टेनेंसी एक्ट पास हुआ था 1908 में, जिसमें मेनली ये राइट्स मिल गए थे इनको और बैठ बेगारी जो थी वो क्या हो गई थी, बैन हो गई थी, ठीक है। बैठ बेगारी क्या हो गई थी, बैन हो गई थी। तो क्वेश्चन नंबर 42 हमारा आंसर हो जाता है सी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 43 पे। हमें बताना है इकोसिस्टम की प्रोडक्टिविटी के बारे में। बोल रहे हैं नेट जो प्रोडक्टिविटी है वो हमेशा कम होती है ग्रोस से। बिल्कुल ग्रोस में से जब हम उसको रेस्पिरेशन को, सॉरी डेप्रिसिएशन को या रेस्पिरेशन को माइनस कर देते हैं, उसको उस, उसमें से क्या, क्या बचता है नेट। तो बिल्कुल इसको क्या बोलते हैं, बिल्कुल नेट हमेशा कमी होगी क्योंकि ग्रोस में से कुछ माइनस ही होगा डेप्रिसिएशन या रेस्पिरेशन, तभी नेट बनेगी। सेकंड है प्राइमरी प्रोडक्टिविटी जो है वो फोटोसिंथेटिक कैपेसिटी ऑफ प्लांट पे डिपेंड करती है। बिल्कुल प्राइमरी है तो बिल्कुल प्राइमरी मतलब जो मेनली जो प्रोड्यूसर होंगे उन पे डिपेंड करेगी। प्रोड्यूसर क्या होते हैं, प्लांट होते हैं, तो बिल्कुल उन पर डिपेंड करेगी। तो दोनों स्टेटमेंट सही है, तो आंसर क्या आ गया सी। आ जाते हैं कंजर्वेशन रिजर्व के बारे में, बहुत फेमस है, ठीक है, ये तो बहुत फेमस है conservation reserve. They are the area owned either by the central government और द स्टेट गवर्नमेंट। ये जो एरिया है या तो सेंट्रल गवर्नमेंट ओन करती है, स्टेट गवर्नमेंट ओन करती है। The area adjacent to national park और sanctuaries and those area which linked one which link one protected area with another can not be declared as conservation reserve. बिल्कुल घोषित किए जा सकते हैं, ऐसा क्यों है, क्योंकि नहीं किए जा सकते, किए जा सकते हैं। थर्ड है conservation reserve management committee advises the chief wild life warden to conserve, manage and maintain the conservation reserve. बिल्कुल ये स्टेटमेंट भी हमारी करेक्ट है कि जो कंजर्वेशन रिजर्व मैनेजमेंट कमेटी है वो एडवाइस करती है चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन को ताकि वो कंजर्वेशन रिजर्व को क्या करें, प्रोटेक्ट करें। क्या करें, कंजर्वेशन रिजर्व को। पहला कंजर्वेशन रिजर्व क्या था, पहला कंजर्वेशन रिजर्व तमिलनाडु में बनाया गया था जिसका नाम होगा, जिसका नाम था तिरुपडई माराथुर।
तिरुपडई मारातुर था, पहला कंजर्वेशन रिजर्व था। ये कहाँ पे था? तमिलनाडु में था, ठीक है। और मेनली स्टेट गवर्नमेंट डिक्लेयर करती है कि कौन सा कंजर्वेशन रिजर्व कंजर्वेशन रिजर्व होगा, ठीक है। और इसके अलावा 2019 में कितने कंजर्वेशन रिजर्व हो गए? 88 कंजर्वेशन हो गए। टू थाउजेंड ट्वेंटी नाइनटीन में तो 88 कंजर्वेशन, कंजर्वेशन रिजर्व हो गए थे। और प्रोटेक्टेड एरिया में आईयूसीएन की किस कैटेगरी में आते हैं कंजर्वेशन रिजर्व? कंजर्वेशन रिजर्व आते हैं कैटेगरी 5 में, याद रखना आईयूसीएन की कैटेगरी 5 में आते हैं ये कंजर्वेशन रिजर्व, ठीक है। आईयूसीएन की कैटेगरी 5 में आते हैं, 88 थे 2019 में। तमिलनाडु में पहला कंजर्वेशन रिजर्व बना था, मेनली स्पीसीज को प्रोटेक्ट करने के लिए बनते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 44 आंसर हो गया सी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 45 पे, हिमालयन ग्रे लंगूर के बारे में बताना। देखो हिमालयन ग्रे लंगूर, लंगूर को चंबा, चंबा सैक्रेड लंगूर भी बोला जाता है। हिमाचल में एक जगह है चंबा, चंबा सैक्रेड लंगूर, अ, भी उसको बोला जाता है। बोल रहे हैं कि leaf eating variety of monkey है, तो ये बिल्कुल ये लीफ ईटिंग वैरायटी है और ये मेनली इंडेंजर्ड स्पीसीज में आते हैं। आईयूसीएन में बिल्कुल ये इंडेंजर्ड स्पीसीज में आते हैं। और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में ये किस में है? शेड्यूल 2 में है। और मेनली इनकी लोकेशन क्या है? हिमाचल, जम्मू कश्मीर, पाकिस्तान, नेपाल, यहाँ पे मेनली ये पाए जाते हैं। तो दोनों ही स्टेटमेंट सही है, तो इसका आंसर हमारा क्या आ गया? सी। मैं आपको दिखा देती बट नेट नहीं अभी है मेरे पास। तो है 46 सुंदरबंस के बारे में बताना है। बोल रहे हैं ये कि ओनली मैनग्रोव फॉरेस्ट है वर्ल्ड में जो जो जहाँ पे मेनली टाइगर रहते हैं, तो बिल्कुल यहाँ पे टाइगर रहते हैं। अ, यहाँ पे इरावदी डॉल्फिन जो है इंडेंजर्ड स्पीसीज वो भी रहती है, तो इन-, इरावदी डॉल्फिन इंडेंजर्ड है वो स्पीसीज भी रहती है, बिल्कुल रहती है। अ, ये ओनली रामसर साइट है जो मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में, मैंने आपको बताया मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में दो साइट है, केवलादेव नेशनल पार्क और लोकटक लेक, तो ये तो है ही नहीं उसमें, तो थर्ड स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाती है और थर्ड स्टेटमेंट रॉन्ग होती है, डायरेक्ट हमारा आंसर आ गया। चाहे पहला दूसरा आपको पता है चाहे नहीं पता है, तो आपको पता लग गया, ठीक है। इरावदी डॉल्फिन, अ, इंडेंजर्ड, और यहाँ पे एक और स्पीसीज रहती है उसका नाम है फिशिंग कैट, ठीक है, याद रखना फिशिंग कैट, ये वल्नरेबल स्पीसीज है, ये वेस्ट बंगाल की स्टेट एनिमल है और स्टेट एनिमल है वेस्ट बंगाल की फिशिंग कैट, और ये वल्नरेबल कैटेगरी में आती है, ठीक है। इरावदी डॉल्फिन किस में आती है? इंडेंजर्ड में आती है, तो याद रखना यहाँ पे मैनग्रोव्स भी होते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 46 आंसर हो गया ए। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 47 पे। अ, नीला कुरुंजी फ्लावर के बारे में बताना है। बोल रहे हैं कि ये, अ, 12 साल में एक बार वो होता है, बिल्कुल ये 12 साल में एक बार वो होता है। और ये बोल रहे हैं कि valley of flower national park में ये है, तो याद रखना ये जो नीला कुरुंजी है ना ये साउदर्न इंडिया में होता है, साउदर्न इंडिया में वेस्टर्न घाट में, केरला, कर्नाटका, तमिलनाडु में मेनली पाया जाता है, ये नॉर्थ इंडिया में नहीं पाया जाता है, ठीक है। वैली ऑफ फ्लावर ये उत्तराखंड में यहाँ नहीं पाया जाता है, तो इसका आंसर हमारा क्या हो गया? बी, ठीक है। एक ही, और यहाँ पे मतलब जहाँ पे पाया जाता है ना साउथ इंडिया में, वहाँ पे ट्राइबल पीपल हैं पलियान, वो अपनी एज को इसके अकॉर्डिंग, अ, कैलकुलेट करते हैं, पलियान, ठीक है। मतलब 12 साल में जब भी खिलते हैं तो अपनी एज को उनके हिसाब से वो कैलकुलेट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 47 आंसर हो गया बी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 48 पे।
Koronivia joint work on agriculture, सबसे पहले उसके बारे में बताना है। बोल रहे हैं कि ये ओनली प्रोग्राम है जो फोकस कर रहा है एग्रीकल्चर पर और फूड सिक्योरिटी पे यूएनएफसीसी के अंदर, बिल्कुल ये बिल्कुल फोकस कर रहा है। सेकंड है कि आ, आ, कब एस्टेब्लिश किया गया, बोल रहे हैं कोप 27 में, नहीं याद रखना ये कोप 23 में, कब कोप 23 में एस्टेब्लिश किया गया था फिजी में, जो 2017 में हुई थी ना कि 2022 में, ठीक है। तो सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग है, फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है, तो आंसर क्या आ गया ए। ये मेनली क्या कर रहा है, ये, ये मेनली इस पे, ये मेनली इसमें क्या डिस्कशन किया जा रहा है कि जो एग्रीकल्चर है उसका भी क्या इम्पैक्ट हो रहा है क्लाइमेट चेंज पे, वो इम्पैक्ट ये कैलकुलेट कर रहे हैं। तो इंडिया ने इसका, इसको स्ट्रॉन्गली ऑब्जेक्ट किया है, क्योंकि अगर एग्रीकल्चर का इम्पैक्ट देखने लगे कि क्लाइमेट चेंज पे क्या होगा तो इससे फूड सिक्योरिटी की जो मतलब फंडामेंटल है वो, वो हो जाएगा, ठीक है। इंडस्ट्रियल जो एग्रीकल्चर है उसको ये ग्रीन वॉश कर रहा है, ठीक है, और मेनली फूड सिस्टम को या डेवलपिंग कंट्रीज़ को इससे ज़्यादा नुकसान होगा। तो ये चीज़ है कि मेनली एग्रीकल्चर क्लाइमेट चेंज को कैसे इंपैक्ट करे, तो एग्रीकल्चर को थोड़ी ना स्टॉप कर सकते हैं, इससे तो फूड सिक्योरिटी पे वो बात आ जाएगी, तो इसलिए, इसलिए इंडिया ने यहाँ पे ऑब्जेक्ट किया है, इसलिए ये न्यूज़ में है। तो क्वेश्चन नंबर 48 आंसर हो गया ए। आ जाता है क्वेश्चन नंबर 49 पे, हमें बताना है किसी के बारे में। सबसे पहले है कि no alteration in boundary of a wildlife sanctuary can be made except by recommendation of National Board of Wildlife. बोल रहे हैं कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में कोई भी बाउंड्री चेंज नहीं हो सकती बिना उसके, बिल्कुल National Board of Wildlife के बिल्कुल नहीं हो सकती। कोई भी अल्टरकेशन टाइगर रिजर्व में नहीं हो सकता जब तक एन टी सी ए अप्रूव ना करे। तो याद रखना एन टी सी ए रिकमेंड कर सकती है, लेकिन अप्रूव कौन करेगा, अप्रूव करेगा National Board of Wildlife. National approve कौन करेगा, National Board of Wildlife approve करेगा, लेकिन रिकमेंड कर सकती है एन टी सी ए, ठीक है। एन टी सी ए रिकमेंड कर सकती है कि भाई ये बाउंड्री चेंज करनी है, लेकिन फाइनल अप्रूवल किसका होना चाहिए, National Board of Wildlife का ही होना चाहिए। तो सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग है, फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है, तो हमारा आंसर क्या आ गया ए। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 50 पे, कम्युनिटी रिजर्व। अभी हमारा क्या था, कंजर्वेशन, कंजर्वेशन रिजर्व, अब था कम्युनिटी रिजर्व। सबसे पहले है ये सेंट्रल गवर्नमेंट डिक्लेयर करती है, तो याद रखना इसको कौन डिक्लेयर करती है, स्टेट गवर्नमेंट। कौन डिक्लेयर करती है, स्टेट गवर्नमेंट। डायरेक्ट आपका आंसर आ गया, पहले स्टेटमेंट रॉन्ग होते डायरेक्ट आपका आंसर आ गया। अब बताओ मैं इसमें क्या बताऊँ आपको, ये है देखो यार ये स्टेटमेंट याद रखना, ये नेशनल पार्क का पार्ट नहीं होना चाहिए, क्योंकि नेशनल पार्क में मेनली ह्यूमन एक्टिविटीज़ अलाउड नहीं होती, और कम्युनिटी रिजर्व जिसमें मेनली कम्युनिटी पार्टिसिपेट करती है किसी पर्टिकुलर एरिया को प्रोटेक्ट करने में, एरिया की बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट करने में। थर्ड है both private and community area can be declared as community reserve. बिल्कुल प्राइवेट एरिया को कम्युनिटी रिजर्व घोषित किया जा सकता है, दोनों ही सही है। और ये किस में ऐड किया गया है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में 2002 में अमेंडमेंट किया गया था, उसके अकॉर्डिंग इनको उसमें इंक्लूड किया गया है, कम्युनिटी रिजर्व को भी और कंजर्वेशन रिजर्व को भी, दोनों को ही, ठीक है। तो ये हो गया हमारा कम्युनिटी रिजर्व के बारे में, आंसर हो जाता है बी। देखो आज नेट नहीं चल रहा है तो कुछ चीज़ें मतलब थोड़ी थोड़ी सी मेरे को बतानी थी, आ, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन आएंगे तो उसमें मैं आपको बता दूंगी। तो इसी नोट पे आज का लेक्चर खत्म करते हैं। Thank you very much, bye bye. अगर आपको थोड़ी सी भी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कर दिया करो, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करो। अगर आपको कोई गलती लगती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर दिया करो, आपके कमेंट को पिन कर दिया जाएगा ताकि वो गलती औरों को भी पता चल जाए, ठीक है, ताकि वो गलती से मतलब ना सीखें, गलती थोड़ी ना सीखनी है, सही चीज़ें सीखनी है आपको।
और बस इसके अलावा तो मैं आपको कुछ नहीं बताऊंगी। आपका टाइम बिल्कुल मेरा इंटेंशन नहीं है वेस्ट करने का एक मिनट भी, तो पढ़िए जल्दी से जल्दी और इस साल सिलेक्शन लीजिए, प्रीलिम्स में आपका हो जाना चाहिए, उसके बाद आपकी मेंस की तैयारी स्टार्ट कराएंगे, ठीक है। तो चलिए इसी नोट पे आज का लेक्चर ख़त्म करते हैं। Thank you very much, bye bye.